जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा बारहवीं का जो पशुपालन का आपका जो बारह फरवरी को जो पेपर होने वाला है, उसमें आपको प्रश्न एक से लेकर बीस तक के कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ के जाना, उसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जहाँ तो इस वीडियो में हम बात करने वाले कि आपको कक्षा बारहवीं का आपका जो पशुपालन का जो पेपर होने वाला है, उसमें आपको प्रश्न एक मतलब आपका जो प्रश्न एक से लेकर पाँच तक के आपके जो ऑब्जेक्टिव है उसके लिए अट्ठाईस नंबर आपके प्रश्न एक से लेकर पाँच तक के जो अट्ठाईस ऑब्जेक्टिव है उसके लिए कौन कौन से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पढ़ना है, दो अंक के लिए कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ना है, तीन अंक के लिए कौन से क्वेश्चन पढ़ना है, चार अंक के लिए कौन से क्वेश्चन पढ़ना है, उसकी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। अगर आप इस वीडियो को पूरी ध्यान से अच्छे से देख लेते हो, यहाँ पर मैं आपको जो क्वेश्चन बताता हूँ उसके, तो यहाँ पर आपके सत्तर अंक पूरी तरह से पक्के हो जाएंगे। वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो के माध्यम से आपके पशुपालन के पेपर की पूरी तैयारी हो जाएगी। आइए मैं आपको वो क्वेश्चन बताता हूँ जो कि आपको पढ़कर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक अंक के लिए आपको जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन पढ़ना है, तो आपका जो पशुओं के सामान्य रोग वन आपका जो चैप्टर है उसमें से आपको चार नंबर का टोटल मतलब एक नंबर का टोटल चार ऑब्जेक्टिव पूछेगा। तो यहाँ पर वो खालिस्तान भी हो सकता है, सही विकल्प भी हो सकता है, रिक्तिस्थान भी हो सकता है, और या, या तो सही जोड़ी भी में दे सकता है या एक वाक्य में भी दे सकता है। तो आपको यहाँ पर कौन कौन से यहाँ पर इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए क्वेश्चन तैयार करना है, तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ ये वाला चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपको जो सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव तैयार करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक बार अगर आप वीडियो को ध्यान से देख लेते हो, यहाँ पर मैं आपको जैसे आंसर बताता हूँ तो आप वैसे ही आपको यहाँ पर याद हो जाएगा, या तो आप एक बार और देख लीजिएगा, दो बार वीडियो को देखोगे तो अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको पूछा है, पशु के खुर एवं मुंह में घाव बनाना निम्न में से किसका लक्षण है। यहाँ पर आप कमेंट भी करते जाइए, अगर आपके पास यहाँ पर अगर आप इसका कमेंट करते जाओगे तो आपको आंसर याद रहते जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहला आंसर हो जाएगा, पहले का सही आंसर हो जाएगा खुर पका मुंह पका रोग, ठीक है। क्या है, पशु के खुर एवं मुंह में घाव बनना निम्न में से किसका लक्षण है, तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो लक्षण है किसका है, खुरपका और मुंहपका रोग का लक्षण है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर नोट कीजिए। दूसरा ऑब्जेक्टिव है खुरपका व मुंहपका बीमारी का कारण है, तो यहाँ पर इसका जो कारण है वो विषाणु, ठीक है। जो खुरपका व मुंहपका बीमारी का जो कारण है, मतलब किस वायरस के, मतलब वायरस के कारण, विषाणु के कारण ये फैलता है, ठीक है। दूसरा है पशु प्लेग बीमारी का कारक है, तो ये वायरस है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर विषाणु और वायरस याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद चौथा है पशु प्लेग का रोग का प्रसार निम्न में किस मौसम में ज्यादा होता है। आपको बताना है कि पशु प्लेग रोग का प्रसार निम्न में किस मौसम में ज्यादा होता है, तो किसमें होता है, शुष्क मौसम में, ठीक है, याद रखिएगा। जो पशु प्लेग जो रोग होता है वो शुष्क मौसम में ज्यादा फैलता है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, क्या तैयार करना है, पशु प्लेग रोग का प्रसार निम्न में किस मौसम में ज्यादा होता है, ज्यादा होता है, तो यहाँ पर ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर इसका जो यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, ठीक है। उसके बाद जीटीवी टीके का प्रयोग निम्न में से किस रोग के निरोध के लिए किया जाता है, तो पशु प्लेग, ठीक है, नोट कीजिए। जीटीवी टीके का प्रयोग निम्न किस रोग के लिए किया जाता है, तो पशु प्लेग के लिए किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर आपको पहला तैयार करना है एफोथाइजेशन खालिस्तान रोग रोकने का एक विधि है, तो यहाँ पर खुरपका मुंहपका, ठीक है। जो एफिथो इफेथोजेशन जो विधि है किसके, खुरपका मुंहपका रोग को रोकने की एक विधि है, ठीक है। स्वस्थ गाय खालिस्तान स्वस्थ गाय या भैंस का तापक्रम कितना होता है, 100 से 102 फ़ारेनहाइट, ठीक है। उसके बाद तीसरा नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है, तो कॉपर सल्फेट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फुट बाथ उपचार खालिस्तान रूप में से किया जाता है, तो यहाँ पर खुरपका मुंहपका से पीड़ित पशुओं को दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद पशु प्लेग की इंक्यूबेशन अवधि खालिस्तान से कितने दिन तक होती है, पाँच से आठ दिन तक, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो सत्य सत्य आपको तैयार करना है, आपको रिक्त स्थान केवल इतने पाँच ही तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर सत्य सत्य तैयार करना है। यहाँ पर पहला सत्य पूछा है आपको, खरपुका मुंहपका तथा पशु प्लेग रोग दोनों ही संक्रामक रोग है, तो सत्य है, ठीक है, दोनों ही संक्रामक रोग है, ठीक है। तीस दूसरा है खरपुका मुंहपका रोग प्राय खालिस्तान प्राय गाय भैंस बकरी एवं सुअर में होता है, तो सत्य है, ठीक है। उसके बाद पशु प्लेग बीमारी पशु प्लेग जीवाणु जनित बीमारी है, यहाँ पर जल्दी जल्दी पढ़ने में थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर मैं आप सभी को गलत समझा रहा हूँ, नहीं सही समझा रहा हूँ, ठीक है। पशु प्लेग जीवाणु जनित बीमारी है तो असत्य, ये जीवाणु जनित नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर चौथा है जीभ पर दर्द भरी सूजन पशु प्लेग बीमारी की पहचान है, असत्य, यह इसकी पहचान नहीं है। पांचवा है वायरस जनित रोग में इंथ्रेक्स प्रमुख है, असत्य है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है सही जोड़ी बनाइए, तो अगर आपको तृतीया का संबंध अगर आपको बनाना है तो फुट बाथ से ही बनाइएगा, ठीक है। उसके बाद पशु प्लेग का संबंध आपको रिंडर पेस्ट से बनाना है, पुतली पोकनी का आपको पशु प्लेग से बनाना है, खुरपका मुंहपका का वायरस जनित, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर एक वाक्य वाले क्वेश्चन तैयार करना है, तो पहला क्या है, रोग जिनके कारक का पता होता है किस रोग की श्रेणी में आते हैं, वे रोग कौन जिनके कारक का पता होता है किस रोग के अंतर्गत आते हैं, विशिष्ट रोग, ठीक है। उसके बाद दूसरा पूछा है खुरपका मुंहपका रोग का, खुरपका मुंहपका रोग का टीका गाय या भैंस को प्रथम बार किस आयु में दिया जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो डेढ़ से दो माह की आयु में, ठीक है। उसके बाद तीसरा ऑब्जेक्टिव पूछा है पशुओं के किस रोग में जीभ खुर एवं अयन पर छाले पड़ जाते हैं, तो खुरपका एवं मुंहपका, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, यहाँ पर आपको बताना पशु प्लेग रोग से मृत्यु दर बनाई बताइए, मतलब पशु प्लेग की जो मृत्यु दर वो बताना है, तो पहाड़ी क्षेत्रों के विदेशी पशुओं में 80 से सौ परसेंट तथा मैदानी पशुओं में 20 से 40 परसेंट, ठीक है, नोट रखिएगा। पहाड़ी क्षेत्रों में कितना होता है 80 से 100 और मैदानी में कितना होता है 20 से 40। किसी किसी पशु की रेक्टम पर लाल नीली धारियों का बनना किस रोग की पहचान है, पशु प्लेग रोग की, ठीक है। फिर क्या है पशु प्लेग की इंक्यूबेशन अवधि बताइए, तो तीन से आठ दिन, ऊपर खालिस्तान में, ऊपर मैंने आपको खालिस्तान में बताया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो पशुओं के सामान्य रोग टू, उसमें से भी चार नंबर का आपको क्वेश्चन तैयार करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्या पूछा है, क्लोस्ट्रीडियम सोवाई नामक जीवाणु में फैलने वाला रोग है, मतलब जो खूनी दस्त होता है, ठीक है, लंगड़ी रोग। उसके बाद लंगड़ी रोग की मृत्यु दर क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले साल, अभी आपका पिछले साल की क्या बात कर रहा हूँ, अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। लंगड़ी रोग की मृत्यु दर क्या है, तो पंचानवे परसेंट, ठीक है। गोल गोटू रोग की मृत्यु दर नब्बे परसेंट, ठीक है। फिर क्या पूछा है, जीभ सूख कर मुंह से बाहर आना निम्न में से किस रोग का लक्षण है, तो गोल खोटू, गोल खंटू, ठीक है, पढ़ने में थोड़ा सा प्रोनाउंस में मिस्टेक हो सकती है फटाफट में। निम्न में से किस रोग में प्लीहा या तिल्ली का आकार बढ़कर सामान्य से कोई गुना हो जाता है, तो जहरी बुखार में, ठीक है, नोट कर लो।
उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, वर्षा के बाद कौन सा रोग फैलता है? तो लंगड़ी रोग, ठीक है। इंथ्रेक्स रोग का कारक है, कारण है तो जीवाणु, ठीक है। उसके बाद निम्नलिखित में किस रोग में पशु के समी सभी प्राकृतिक छिद्रों से कौलांतर जैसा झागदार स्राव निकलता है? तो विष ज्वर। थनैला रोग का कारक है जीवाणु, ठीक है, नोट कर लो। वर्षा ऋतु में अधिकतम कौन सा रोग पशुओं में फैलता है? गलघोटू, ठीक है, घोटू, ठीक है। वर्षा ऋतु में अधिकतम कौन सा रोग पशुओं में फैलता है? गलघोटू, ठीक है। गलघोटू का टीका लगाने का सही समय वर्षा से पहले। लंगड़ी रोग का कारक है जीवाणु। गोलघोटू रोग की उद्भवन अवधि होती है एक से दो दिन। स्ट्रिप्ट का परीक्षण किया जाता है थनैला बीमारी में, ठीक है। तो यहाँ पर फटाफट पढ़ने में प्रोनाउंस थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, आप समझिए। लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन बता रहा हूँ सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आपके भाई पास भरोसा रखिए, यहाँ पर मैं आपको हंड्रेड परसेंट आपकी जो वार्षिक की तैयारी अच्छे से करा दूंगा। आज से पहले मैं आपको दो अंक, तीन अंक और चार नंबर के जो क्वेश्चन बता चुका हूँ, तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो उन सभी वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए, इसके बाद जाकर देख लीजिएगा। इस वीडियो के माध्यम से आपके अट्ठाईस नंबर के जो क्वेश्चन है, मतलब आपके जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है ओटीए वो मैं पूरी तरह से कवर कराने वाला हूँ। भाई पे भरोसा रखो और यहाँ पर मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उनकी तैयारी करो, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है जीभ पर दर्द भरी सूजन खालिस्तान रोग का लक्षण है, तो इसका आंसर हो जाएगा लंगड़ी। उसके बाद यहाँ पर दांतों से कट कटकाने मतलब चबाने की आवाज आना खालिस्तान लंगड़ी रोग होता है। थनैला रोग से ग्रसित पशु के दूध का पीएच सेवन पॉइंट फोर होता है। स्ट्रिप्ट कप का परीक्षण का उपयोग पशु थनैला रोग में करते हैं, ठीक है। उसके बाद इंथ्रेक्स क्या पूछा है, इंथ्रेक्स रोग में मरे पशु का शव विच्छेद नहीं करना चाहिए। और छठवां है गोलघोटू रोग में से युवा अवस्था के पशु अधिक प्रभावित होते हैं। विष ज्वर का उद्भवन काल बारह से चौबीस घंटे होता है, ठीक है, नोट करो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो गोलघोटू रोग का जो एच एस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ऐसे वो कौन सा रोग है जिसे एच एस के नाम से जाना जाता है? तो गोलघोटू, ठीक है। लंगड़ी रोग की मृत्यु दर पंचानवे प्रतिशत थी, ऊपर बता चुका हूँ। विष ज्वर का रोगजनक खालिस्तान जीवाणु है तो बेसिलस जीवाणु, ठीक है। पशुओं में लंगड़ी रोग का कारक क्लोस्ट्रीडियम सेवाई नामक बैक्टीरिया, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर सत्य सत्य की बात करें तो लंगड़ी रोग से पीड़ित पशु में सूजन वाले भाग पर चीरा लगाने पर काले रंग का झागदार खून निकलता है जिसे सड़े अंडे जैसी बदबू आती है, सत्य, ठीक है। उसके बाद दूसरा पूछा है लंगड़ी रोग से ग्रसित पशु चौबीस से बहत्तर घंटे में मर जाता है, सत्य, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंथ्रेक्स रोग जीवाणु द्वारा फैलने वाला रोग है, इस रोग से ग्रसित पशु के मलाशय से रक्त मिश्रित झागदार स्राव गिरता है, सत्य, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वाला हो गया। इंथ्रेक्स रोग का या घुर्रका रोग के नाम से जानते हैं, असत्य, ठीक है, ये वाला असत्य है। विष ज्वर को उन छाटने वाले रोग भी कहते हैं, सत्य, ठीक है। उसके बाद पशुओं को गोल गोटू रोग के नाविक ज्वर के नाम से भी जाना जाता है, सत्य। इंथ्रेक्स रोग से मरे पशु का शव विच्छेद नहीं करना चाहिए, सत्य, ठीक है। उसके बाद सही जोड़ी की बात करें तो गोल गोटू, नाविक ज्वर, जीवाणु जनित रोग, प्रचुला भीमसर, इससे मिलान करना, ठीक है। विष ज्वर, बेसिलियम, इंथ्रेक्स, थनैला रोग, स्ट्रेप्ट कप परीक्षण। उसके बाद लंगड़ी रोग का जो यहाँ पर जीवाणु दिया गया है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर एक वाक्य वाले क्वेश्चन तैयार करना है। जवाहरवाद रोग खालिस्तान सॉरी खालिस्तान पढ़ा पढ़ा के खालिस्तानी याद आ जाते हैं। ज्वर वाद रोग को रोगजनक कौन है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो, नोट कर लो। उसके बाद पशुओं के किस रोग में उनकी गर्दन, पीठ, कंधा एवं मांसपेशियों पर सूजन आ जाती है तथा दबाने पर चूर चूर की आवाज़ आती है? लंगड़ी रोग। किस पशु के झालर और कंठ पर सूजन तथा सांस लेने में घुर्री का आवाज़ किस रोग के लक्षण है? गोलघोटू रोग। किस रोग की रोकथाम के लिए तेलीय महाऔषधि वैक्सीन का टीका दिया जाता है? गोलगोटू रोग, ठीक है, नोट कर लो। वैसे भी यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते जाइए, अभी इसको पढ़ा पढ़ा के मैं मतलब पढ़ाऊंगा तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो अब यहाँ पर मैं जो क्वेश्चन बताते जाता हूँ स्क्रीनशॉट लीजिए और पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद यहाँ पर आपको बकरी पालन का चैप्टर उसमें से भी आपको दो नंबर का मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप के दो ऑब्जेक्टिव पूछेगा। तो यहाँ पर पहला पूछा है बकरी का बोझा ढोने वाली नस्ल है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद जमुनापरी बकरी का मूल स्थान इटवा जिले का चंबल क्षेत्र, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा है शेरी बकरी के नाम से जाने वाली नस्ल है बर्बरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। बकरी की इस नस्ल का मूल स्थान तिब्बत है, कौन सी? अंगोरा, ठीक है। विश्व में दूध की रानी के नाम से प्रसिद्ध बकरी है सानेन। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान स्थित है फरा मथुरा। उसके बाद एक वर्ष में दो बार बच्चा देने वाली बकरी की नस्ल है बर्बरी। बकरी की द्विकाजी नस्ल है जमुनापारी, ठीक है, नोट कर लो। पश्मीना प्राप्त होता है, पश्मीना प्राप्त होता है बकरी से, ठीक है, याद रखिएगा। कौन सी बकरी से आपको कमेंट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बता ही देता हूँ, पश्मीना कश्मीरी बकरी से प्राप्त होता है, ठीक है। जमुनापरी सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी को भारतीय नस्ल है, मतलब जो सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की भारतीय नस्ल कौन सी है? जमुनापरी। उसके बाद बकरी की खालिस्तान नस्ल को शुद्ध के दूध की रानी कहा जाता है, तो सानेन को, ठीक है। दूध की रानी किसे कहा जाता है? तो सानेन नस्ल की बकरी को, ठीक है। बकरी खालिस्तान गरीबों को गाय कहा जाता है, गरीबों की गाय कहा जाता है बकरी को, ठीक है। पश्मीना एवं चंबन चंबा नस्ल की बकरी से खालिस्तान प्राप्त होता है ऊन। बकरियों में जान बीमारी एवं ब्रसेस की पहचान के लिए सर्वाधिक युक्त टेस्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो E L I S A आधारित टेस्ट। बकरियों से प्रतिवर्ष लगभग खालिस्तान मीट्रिक टन खाद प्राप्त होता है नब्बे हज़ार, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद बकरी का गर्भकाल खालिस्तान से होता है, दिन तक होता है एक सौ पैंतालीस से एक सौ तिरपन, ठीक है। पश्मीना खालिस्तान बकरी से प्राप्त होता है कश्मीरी, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आप सत्य सत्य देख सकते हो, बर्बरी बकरी का गर्भकाल एक सौ पैंतालीस दिन होता है, सत्य। आप यहाँ पर नोट करते जाइए, आप सभी को यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना है, अभी अपने पास इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको यहाँ पर अच्छे से समझाऊँ, तो आप यहाँ पर सभी क्वेश्चनों का जितने भी यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन बता रहा हूँ उनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, फटाफट आप इसके स्क्रीनशॉट लेते जाइए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऑब्जेक्टिव के जो क्वेश्चन है आपको बताना है, तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए। यहाँ पर मैं आपको थोड़े यहाँ पर समय देते जा रहा हूँ, तो आप नोट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर पूछा है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान का स्थित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फरा मथुरा उत्तर प्रदेश, ठीक है, नोट करते जाइए फटाफट। यहाँ पर सभी क्वेश्चनों को नोट करते जाइए, जैसे कि डेयरी उत्पाद वन है, आप यहाँ पर देख सकते हो, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर सभी क्वेश्चनों का आंसर आपको मिल जाएगा। फटाफट इन क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट लेते जाइए और अभी आपको पढ़ना है, फटाफट इन सभी क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट ले ले और फटाफट पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। इससे पहले दो अंक, तीन अंक, चार अंक, चार अंक के जो क्वेश्चन बता चुका हूँ, अगर आप लोगों सभी को नहीं देखा तो इस वीडियो को जाकर देख लीजिएगा। यहाँ पर आप पहले इन क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो।
ठीक है। और हाँ, अगर अभी तक आपने इसको PDF, PDF अगर यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते तो मैं इसका जो PDF वो किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं उसकी जानकारी भी बताऊंगा, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहाँ पर इनको पढ़ना है, ठीक है। ये भेड़ पालन का जो चैप्टर है उसमें से भी आपको पढ़ के आना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर पढ़ लीजिए, इनका यहाँ पर आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, फटाफट इन सभी क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो भेड़ों की संख्या के आधार पर भारत में विश्व में खालिस्तान स्थान है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका सही आंसर हो जाएगा भेड़ों की संख्या के आधार पर भारत का विश्व में खालिस्तान स्थान है, तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा, ठीक है, तीसरा स्थान है। मुरैना क्या है, उसके बाद मेरिनो भेड़ का मूल स्थान है तो स्पेन, ठीक है, मेरिनो भेड़ का मूल स्थान है स्पेन। राजस्थान में भेड़ें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा से स्थानांतरण की जाती है। और यहाँ पर थोड़े से यहाँ पर आंसर में वो है, ठीक है, आगे पीछे लिख दिया गया है, ठीक है, नोट कर लीजिए। फिर क्या है, काली नस्ल की भेड़ों के कान लंबे तथा खालिस्तान होते हैं तो पत्ती नुमा, ठीक है। उसके बाद बीकानेरी खालिस्तान जाति की एक नस्ल है तो भेड़ की, भेड़ में क्या है, क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, चौवन। जलोनी नस्ल की भेड़ के पेट पर ऊन नहीं होती है, सत्य, ठीक है, नोट। यहाँ पर आपको जो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर से तैयार करना है, दूध के संगठन के लिए सबसे अच्छा तापमान होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पिचहत्तर से अस्सी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे मैं आपको आंसर बताता हूँ, यहाँ पर आप कमेंट करते जाइए, यहाँ पर आप अपने टाइपिंग स्पीड भी बढ़ा सकते हो, टाइपिंग स्पीड बढ़ाना जरूरी नहीं है, लेकिन आप कमेंट कीजिए जिससे आपको यहाँ पर याद रहेगा कि मैंने ये आंसर कमेंट किया था इस प्रश्न का, ठीक है, प्रश्न जरूर पढ़िएगा। तो क्या है, दूध के संघनन के लिए, यहाँ पर मैं आपको संगठन बता चुका हूँ, यहाँ पर संघनन है, ठीक है। दूध के संघनन के लिए सबसे अच्छा तापमान होता है तो पिचहत्तर से अस्सी डिग्री सेल्सियस। दूसरा है, फुहार विधि द्वारा बनाए गए दुग्ध चूर्ण की घुलनशीलता कितनी होती है, तो निन्यानवे परसेंट, नाइन्टी परसेंट, ठीक है, ninety nine percent, sorry ninety ninety nine percent, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला है, मीठे संघनित दूध में चीनी की मात्रा होती है पच्चीस परसेंट, ठीक है। और चौथा है, घनीभूत मीठे दूध में कुल दुग्ध ठोस की न्यूनतम मात्रा होनी चाहिए इकतीस परसेंट, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर क्या तैयार करना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर ये बता चुका हूँ। उसके बाद पांचवा है, दुग्ध चूर्ण में अधिकतम नमी होनी चाहिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच परसेंट, ठीक है। उसके बाद है, दुग्ध चूर्ण में वसा की प्रतिशत मात्रा पाई जाती है तो छब्बीस परसेंट, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए या रिक्त स्थान भरिए। तो पहला क्या रिक्त स्थान, दुग्ध चूर्ण में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा खालिस्तान होती है तो साढ़े सत्ताईस, ठीक है, साढ़े प्रतिशत, साढ़े सत्ताईस प्रतिशत, ठीक है। दुग्ध चूर्ण में दूसरा है, दुग्ध चूर्ण में वसा की प्रतिशत मात्रा खालिस्तान होती है छब्बीस परसेंट। और तीसरा पूछा है, स्प्रेटा दूध चूर्ण, दूध चूर्ण में, दुग्ध चूर्ण में खालिस्तान प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है तो पैंतीस पॉइंट फाइव, मतलब साढ़े पैंतीस, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर सत्य असत्य भी तैयार करना है। तो पहला यहाँ पर आप देख सकते हो, फुहार विधि द्वारा सर्वश्रेष्ठ का दुग्ध चूर्ण तैयार होता है, आपको यह सही है या असत्य है, तो ये सत्य है, फुहार विधि द्वारा सर्वश्रेष्ठ का दूध चूर्ण तैयार होता है, ठीक है। दूसरा है, दुग्ध चूर्ण तथा कंडेंस्ड मिल्क बनाने का उद्देश्य दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखना है, तो ये सत्य है, ठीक है। उसके बाद तीसरा पूछा है, मखनिया दूध का दूसरा नाम क्या है, मखनिया दूध का दूसरा नाम संघनित दूध है, तो ये भी सत्य है, ठीक है। उसके बाद चौथा यहाँ पर पूछा है, संघनित दूध में खालिस्तान, सॉरी संघनित दूध में 80 परसेंट जल होता है तो असत्य है, ठीक है। संघनित दूध में जल 80 परसेंट नहीं होता है, कितना है आप यहाँ पर कमेंट कीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघनित दूध को क्या है साढ़े मतलब संघनित दूध को 2.5 डिग्री सेल्सियस पर संग्रहित करना चाहिए, सत्य या असत्य? असत्य, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर सही जोड़ी बनाना है, तो वाष्पीकृत दूध में, वाष्पीकृत दूध में जल की मात्रा कितनी होती है? तिहत्तर परसेंट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पूछा है मीठे मीठे संघनित दूध में जल की मात्रा कितनी होती है? चौबीस पॉइंट चार परसेंट, ठीक है। उसके बाद तीसरा है मीठे संघनित सेपरेटा में दूध की जल, दूध में जल की मात्रा कितनी होती है? पहले वाष्पीकृत वाष्पीकृत दूध में जल की मात्रा तिहत्तर परसेंट, मीठे संघनित दूध में जल की मात्रा चौबीस पॉइंट चार परसेंट और मीठे संघनित स्प्रिटा दूध में जल की मात्रा सत्ताईस पॉइंट छः परसेंट, ठीक है, नोट कर लो। इसके बाद एक वाक्य में उत्तर, तो पहला क्या है, जब दूध को बिना शक्कर मिलाए वाष्पित कर लिया जाता है और इसे पानी की मात्रा अलग कर ली जाती है तो उस दूध को क्या कहते हैं, ठीक है, बताना आपको। तो उस दूध को क्या कहते हैं? वाष्पित दूध। अब यहाँ पर हो सकता है पूछ ले वाष्पित दूध किसे कहते हैं, तो वाष्पित दूध जब दूध को बिना शक्कर मिलाए वाष्पित कर लिया जाता है और इसे पानी की मात्रा अलग कर ली जाती है तो इस दूध को क्या कहते हैं? वाष्पित दूध कहते हैं। संघनित दूध का संग्रहण ताप दीजिए तो फोर पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद क्या है, दूध से जल की कुछ मात्रा को निकाल लेने के पश्चात शेष बचे दूध को क्या कहते हैं, बताइए। संघनित दूध क्या कहते हैं? संघनित दूध। अब संघनित दूध की सभी बच्चों को यहाँ पर संघनित दूध की परिभाषा लिखना है कमेंट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका जो मुर्गी हेतु गृह व्यवस्था उस चैप्टर से भी आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको पहला ऑब्जेक्टिव तैयार करना है, एक आदर्श मुर्गीशाला भूमि के धरातल से ऊंचाई होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए? दो फीट, ठीक है। उसके बाद दूसरा है मुर्गीशाला का तापमान सामान्यतः रखा जाता है तो पचास से पिचासी फ़ारेनहाइट, ठीक है। तीसरा है मुर्गीशाला में निम्नलिखित में से क्या हर समय रहना चाहिए, तो यहाँ पर यहाँ पर प्रिंटिंग में थोड़े यहाँ पर आंसर लिखने में यहाँ पर मिस्टेक हो गया, यहाँ पर ऑप्शन नहीं लिखे, ठीक है। तो अगर आपके पास परीक्षा अध्ययन है तो आप यहाँ पर से देख लीजिएगा, परीक्षा अध्ययन में ये वाले क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मुर्गी पालन में निम्नलिखित कौन कौन से समय मतलब यहाँ पर रखना है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन पूरे लिखना था, ये सभी लिख दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइटर उसको बोलना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद ये जो मैं आप यहाँ पर जितने भी यहाँ पर मिस प्रिंट होगी मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या है यहाँ पर भारत में मुर्गी पालन की उत्तम विधि कौन सी है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि भारत में मुर्गी पालन की जो उत्तम विधि है वो कौन सी है, गहरी बिछावन पद्धति, ठीक है। दूसरा है डीप लीटर प्रणाली संबंधित है तो मुर्गी से, ठीक है, याद रखिएगा जो डीप लीटर प्रणाली संबंधित किससे, मुर्गी से। एक व्हाइट लेंगोहोर के लिए स्थान की आवश्यकता होती है एक पॉइंट टू वर्ग मीटर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मुर्गी पालन में, तो यहाँ पर भी वही लिख दिया गया, ठीक है। उसके बाद क्या है, एक मुर्गी के साथ सामान्यतः कितनी मुर्गियां रखी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप बताना है कि एक मुर्गी के साथ सामान्यतः कितनी मुर्गियां रखी जाती है, तो आठ से दस, ठीक है। उसके बाद रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, तो यहाँ पर पहला है मुर्गीशाला में खिड़की खालिस्तान की ओर होनी चाहिए, तो पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है। दूसरा है मुर्गीशाला का औसत तापक्रम खालिस्तान से होना चाहिए पचास से पिचासी फ़ारेनहाइट, ठीक है। तीसरा है पिंजरा प्रणाली पद्धति खालिस्तान से संबंधित है, तो मुर्गी पालन से, ठीक है। चौथा है मुर्गीशाला में प्रति मुर्गी कम से कम एक खालिस्तान स्थान होना चाहिए, तो एक वर्ग फुट स्थान होना चाहिए, ठीक है।
एक मुर्गी के साथ आठ से दस मुर्गियां रखनी चाहिए, अभी ऊपर मैंने आपको सही विकल्प में भी बताया था, ठीक है। उसके बाद एक आदर्श कुक्कुटशाला को धरातल से दो फुट ऊंचा होना चाहिए, ठीक है। स्वास्थ्य की दृष्टि से गहरी बिछावन पद्धति मुर्ग स्वास्थ्य स्वस्थ नहीं, स्वास्थ्य से की दृष्टि से गहरी बिछावन पद्धति मुर्गी पालन की सर्वोत्तम पद्धति है, बार बार पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा आठवां है, पिंजरा पद्धति में मुर्गियों के पालन से विटामिन की कमी होती है, तो विटामिन डी की कमी होती है, ठीक है। उसके बाद सत्य सत्य, तो पहला सूर्य प्रकाश की कमी से पक्षियों में विटामिन डी की कमी हो जाती है, सत्य अभी बताया। मुर्गी शाला में धूप से क्या है, शुष्कता नहीं होती है, असत्य होती है, ठीक है। तीसरा क्या, अत्यधिक भीड़ भरी कुक्कुटशाला में बीमारी फैलने की कमी सम, कमी संभावना होती है, असत्य, ज़्यादा होती है, संभावना होती है फैलने की, ठीक है, बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। चौथा है, मुर्गीशाला में क्या क्वेश्चन क्या था, अत्यधिक भीड़ भरी कुक्कुटशाला में बीमारी फैलने की कमी संभावना होती है, मतलब नहीं बीमारी तो जब फैलेगी ना, ठीक है, असत्य है, ठीक है। क्या है चौथा, मुर्गीशाला में लकड़ी या धातु के बक्से में राशन या दाने के स्थान ग्रिट अथवा कवच चूर्ण रखने से मुर्गियों की कैल्शियम की प्राप्ति होती है, सत्य, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, तैयार जरूर कीजिएगा। गहरी बिछावन पद्धति द्वारा अच्छी खाद प्राप्त होती है, सत्य, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर छठवां है, कुक्कुटशाला का फर्श धरातल से तीस सेंटीमीटर से अधिक ऊंचा होना चाहिए, असत्य, अभी ऊपर बताया, ठीक है। उसके बाद सातवां, आदर्श कुक्कुटशाला का फर्श धरातल से साठ सेंटीमीटर से अधिक ऊंचा ऊंचा होना चाहिए, ठीक है, सत्य है ये। मुर्गियों में पसीने वाली ग्रंथियां पाई जाती है, असत्य, ठीक है। उसके बाद सही जोड़ी, तो परचेज या बसेरे मुर्गियों के बैठने व आराम करने के स्टैंड को कहा जाता है। और लिंक टेस्ट नेस्ट मुर्गी के अंडे देने के लिए आयताकार बॉक्स या टोकरी, ठीक है, नेस्ट घोंसला। तीसरा विटामिन डी की कमी, पिंजरा प्रणाली। मुर्गी फार्म की छत, छप्पर की पक्की खपरेल, छप्पर पक्की खपरेल। कुक्कुट गृह क्या गहरी बिजाली प्रणाली। मुर्गी शाला की खिड़की पूर्व पश्चिम की ओर होनी चाहिए, अभी ऊपर आपको मैंने बताया, सबसे पहला क्वेश्चन यही था रेगिस्तान में, ठीक है। उसके बाद एक शब्द एक वाक्य उत्तर में, तो यहाँ पर आप बताना है साठ फुट लंबी तथा बीस फुट चौड़ी कुक्कुटशाला में कितने व्हाइट लेगहॉर्न पक्षी रखे जा सकते हैं, तो नब्बे, ठीक है। बीस इंटू फाइव फुट आकार की कुक्कुटशाला में कितने, फिफ्टी, बीस बीस गुना पचास फुट आकार की कुक्कुटशाला में कितने व्हाइट लेगहॉर्न पक्षी रखे जा सकते हैं, पिचहत्तर, ठीक है। सौ भारी नस्ल की मुर्गियों के घर की नाप लिखिए, तो पैंसठ गुना बीस फुट, ठीक है। उसके बाद एक मुर्गी घर में अधिकतम कितनी मुर्गी ये रखते हैं, ठीक है, तो एक मुर्गी घर में अधिकतम दो सौ पचास मुर्गियाँ रखी रखनी चाहिए, ठीक है। मुर्गी घर सदैव किस दिशा में बनाए जाते हैं, दक्षिण दिशा में, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद जो नेक्स्ट आपका जो चैप्टर है कुक्कुट आहार व्यवस्था, इसमें से भी आपको ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। तो यहाँ पर पहला ऑब्जेक्टिव पूछेगा आपको कार्न ग्लूटेन चूरा है, तो ये तैयार करना है स्टार्च फैक्ट्री उपचार, ठीक है। निम्न में से एल्कोहल की फैक्ट्री का उपचार है तो डिस्टिलरी स्लोच, ठीक है। उसके बाद मुर्गी के आहार में गोश्त या मछली का चूरा निम्न में से किसका स्रोत है, प्रोटीन का, ठीक है। उसके बाद मछली चूर्ण में प्रोटीन की मात्रा होती है तो 45 से 55 प्रतिशत, ठीक है, नोट करो। उसके बाद रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, तो मुर्गियों के आहार में कैल्शियम की कमी से अंडों का उत्पाद खालिस्तान जाता है तो घट जाता है, ठीक है, नोट करो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों में सूखा रोग रोधी विटामिन डी, ठीक है। उसके बाद खालिस्तान की कमी से मुर्गियों में अंगघात बीमारी हो जाती है तो राइबोफ्लेविन, ठीक है। उसके बाद मुर्गी आहार में मूंगफली की खली खालिस्तान का अच्छा स्रोत है प्रोटीन का, ठीक है। उसके बाद सोयाबीन चूरा में प्रोटीन अधिक मात्रा में होता है, ठीक है, याद रखिएगा सोयाबीन का जो चूरा होता है उसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, ठीक है। चावल कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत है, कार्बोहाइड्रेट का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? चावल, या चावल खालिस्तान का अच्छा स्रोत है कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है। उसके बाद सत्य सत्य, मुर्गी आहार में प्रोटीन 15 से 20 परसेंट होती है, सत्य। मुर्गियों में दांत ना होने के कारण गिजर्ड आहार का पसीना का कार्य करता है, सत्य, ठीक है। सोयाबीन चूरा में कार्बोहाइड्रेट अधिक मात्रा में होता है, असत्य, अभी यहाँ पर ऊपर बताया था सोयाबीन चूरा में क्या होता है? प्रोटीन होता है, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद विटामिन डी की कमी से मुर्गी के अंडों की सेल पतली होने लगती है, सत्य, ठीक है। उसके बाद मुर्गियों के आहार में कंकड़ शामिल नहीं होते, असत्य। कैल्शियम की कमी से अधिक अंडा उत्पादन होता है, असत्य। सही जोड़ी बनाना है। कृचि चीक रोग विटामिन ए की कमी से, ठीक है। रोग विटामिन ए की कमी से, पोरोसिस मैग्नीज की कमी से, सूखा रोग विटामिन डी की कमी से। सौ मुर्गी के बच्चों के लिए पालने की व्यवस्था 20 से 20 लीटर, ठीक है, पानी की व्यवस्था, पालने की नहीं, सौ मुर्गी के बच्चों के लिए पानी की व्यवस्था 20 से 20 लीटर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिएगा। उसके बाद एक शब्द एक वाक्य में उत्तर, मुर्गी मुर्गी में दांत नहीं होते अतः इनमें आहार पीसने का कार्य किस अंग द्वारा किया जाता है? गिजर्ड द्वारा, ठीक है। मुर्गी के आहार में किस तत्व की कमी से अंडा उत्पादन कम हो जाता है? कैल्शियम, ठीक है। अंडा देने वाली मुर्गी को प्रतिदिन कितने आहार की आवश्यकता होती है? 120 से 180 ग्राम आहार की, ठीक है। उसके बाद चौथा है, मुर्गी आहार में मछली का चूरा किस पोषक तत्वों को प्रदान करता है? प्रोटीन। मुर्गी आहार में सीप का खोल मुख्य रूप से किस तत्व का स्रोत है? कैल्शियम। छठवां, मुर्गी में सींग तथा चोंच का रंग उड़ जाना किस विटामिन की कमी का लक्षण है? विटामिन ए, ठीक है, नोट करो। उसके बाद गोश्त वाले चूजे के आहार में कौन से पोषक तत्व की अधिकता होनी चाहिए? या तो पूछेगा कि मुर्गी के शरीर में वृद्धि हो, तो इन तीनों क्वेश्चनों का आंसर है प्रोटीन, ठीक है, नोट करो। उसके बाद मुर्गियों में नर पक्षी में जनन शक्ति को बनाए रखने के उत्तरदायी विटामिन कौन सा है? विटामिन ई। फिर है मुर्गी आहार में ग्रिट कौन सा खनिज प्रदान करता है? कैल्शियम, ठीक है। उसके बाद आपका जो कुक्कुट रोग वन है उसमें से भी आपको ऑब्जेक्टिव तैयार करना है। तो यहाँ पर पहला ऑब्जेक्टिव आपको तैयार करना है, निम्नलिखित में कौन सी मुर्गी रोग ग्रीष्म ऋतु के रोग के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर आप इसका आंसर कीजिए, कमेंट कीजिए। यहाँ पर मैं आपको इसका आंसर भी बताता हूँ, आप पहले कमेंट कीजिए कि इसका आंसर क्या है, फटाफट कमेंट कीजिए, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर आपको बताना है कि पुलोरोम बीमारी के लक्षण प्रकट होने का आपको समय बताना है, किस मुर्गी को विषैला भोजन खिलाया गया तो उससे उत्पन्न रोग के निम्न से किस रोग का श्रेणीवर्गीकृत करेंगे, पोरोसिस तथा रिकेट्स रोग में। तो इन सभी क्वेश्चनों का आपको यहाँ पर आंसर कमेंट कर, करना है, पढ़ो और कमेंट करो। यहाँ पर मैं अभी आपके पास टाइम दे रहा हूँ, फटाफट आप यहाँ पर कमेंट कर दीजिए, ठीक है। और इससे भी यहाँ पर एक बार फिर से याद दिला देता हूँ कि आपको इससे पहले मैं आपको पार्ट वन मतलब इससे पहले मैं आपको सोलह ऑब्जेक्टिव के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है वो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो पार्ट वन जरूर देखिएगा, अभी ये वीडियो कंटिन्यू रखिए। तो इन सभी क्वेश्चनों का आंसर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है वो आप यहाँ पर देख सकते हो, आप टिक कर लीजिए। और मुर्गियों में जीवाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर हो जाएगा पुलरोम, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। मुर्गियों में जीवाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी कौन सी है, तो पुलरोम, ठीक है, याद रखिएगा पुलरोम, ठीक है, नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार करिएगा, सभी इंपॉर्टेंट है, इन सभी का आंसर भी मैं यहाँ पर बता चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर खालिस्तान पे आ जाते हैं हम। मुर्गियों में सफ़ेद रंग के दस्त खालिस्तान रोग का लक्षण है, देखिए दस्त होना खालिस्तान रोग का लक्षण है, तो यहाँ पर आप नोट कीजिए पुलोरोम या इसको बोलते हैं बेसिलरी हाइट डायरिया, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद दूसरा, टांगे कमजोर होना एवं पूंछ नीचे की ओर लटक जाना खालिस्तान रोग का लक्षण है, तो ये भी पुलरोम, ठीक है। उसके बाद फाउल पॉक्स रोग का कारक जीव कौन है, विषाणु, ठीक है, याद रखिएगा विषाणु वायरस। फिर चौथा है कॉम्बो बेटल तथा त्वचा पर छाले पड़ना खालिस्तान रोग का लक्षण है, फाउल पॉक्स, ठीक है। उसके बाद पांचवा है पुलोरम बीमारी के लक्षण प्रकट होने का समय है चार से दस दिन, ठीक है, चार से दस दिन। फिर छठवां है पुलोरम बीमारी का रोगजनक, यहाँ पर आप देख सकते हो साल्मोनेला पुलोरम। यहाँ पर सातवां है बिस्लेरी वाइट डायरिया का दूसरा नाम क्या है, सफ़ेद दस्त, ठीक है, याद रखिएगा ऊपर अभी बताया। उसके बाद क्या है यहाँ पर आठवां पुलोरम रोग से खालिस्तान आयु के बच्चे प्रभावित होते हैं तो कम, ठीक है, कम आयु के। तो ये सभी जो खालिस्तान है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस खाली इन सभी खालिस्तानों को तैयार कर लेना है, ठीक है। उसके बाद सत्य सत्य आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि पहला असत्य है, दूसरा असत्य है, तीसरा सत्य है, चौथा सत्य है, पांचवा असत्य है, छठवां असत्य है, सातवां सत्य है, आठवां असत्य है, नौवां सत्य है, दसवां सत्य है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर सही जोड़ी मिला लीजिएगा, जैसे कि पहला सफ़ेद दस्त बीमारी अभी ऊपर आपको मैंने बताया, तो इसका सही आपको मिलान हो जाएगा किससे, सोलेनम पोलोरम जीवाणु। फिर दूसरा है कुकुट चेकअप फाउल पॉक्स, तो अभी इसका आंसर आपको बताना है, भी वायरस बताया था ऊपर विषाणु। कुकुट शीतला एंड चेचक, ये क्या होता है, कम आयु के मतलब छोटी पक्षियों में, ठीक है। सूखा रोग लास्ट से मिलान कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, सफ़ेद दस्त के नाम से मुर्गियों को कौन सा रोग जाना जाता है, तो पुलोरम, ठीक है। उसके बाद बी वी डी का पूरा नाम बेसिलरी हाइट डायरिया। उसके बाद पुलोरम बी वी डी के रोग जनक का नाम लिखिए तो सोलोमन पुलोरम। हृदय पर पीले रंग की गांठें पड़ जाना किस रोग का लक्षण है, तो bacillary white diarrhoea B W D, ठीक है, बी वी डी नहीं बी डब्ल्यू डी, ये फटाफट पढ़ने में, ठीक है। क्या है फिर पूछा है हिमकृत डेयरी उत्पाद, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर पहला पूछा है आइसक्रीम का सर्वोत्तम उद्योग का रूप दिया है, क्या है, आइसक्रीम का सर्वोत्तम उद्योग का रूप दिया है, तो इसका आपको आंसर बताना है जेकब फेजल। और यहाँ पर अगर आपके पास परीक्षा अध्ययन है तो उसमें से भी इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको इस चैप्टर से जो हिमकृत डेयरी उत्पाद है इसको आपको परीक्षा अध्ययन से ऑब्जेक्टिव सभी पढ़ लेना है, ठीक है। ये मैं आपको क्वेश्चन बैंक से बता रहा हूँ, अगर आपके पास परीक्षा अध्ययन है तो सभी के सभी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा सर्वोत्तम आइसक्रीम किसने बनाई है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा किसने बनाई थी, हिमालय के नीचे के भागों में रहने वाले लोगों ने, बी वाला, ठीक है। उसके बाद दूध की अपेक्षा आइसक्रीम में वसा होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच गुनी, ठीक है। चौथा नियमित भो, नियमित भोजन में खाने पर आइसक्रीम है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घटा भी सकती है और बढ़ा भी सकती है, ठीक है।
ठीक है, उसके बाद किस आइसक्रीम में अंडा मिलाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फारपेट आइसक्रीम में, ठीक है, नोट करो, देख लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो पुडिंग आइसक्रीम में अधिकता से होता है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ग्यारहवां जैसे कि क्षैतिज लोहे में फ्रिज का निर्माण किया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ब्रिज ने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इन सभी क्वेश्चनों का आंसर यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सभी का ऑब्जेक्टिव टाइप का यहाँ पर आंसर मिल जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको खालिस्तान जैसे कि पहले का आपको यहाँ पर पूछा, जिलेटिन को पहले छः से आठ गुने में घोल लेना चाहिए तो ठंडे पानी में, ठीक है। तो यहाँ पर सभी आप नोट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप सही जोड़ी भी नोट कर सकते हो, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आप इन सभी को पढ़ लीजिएगा, सत्य सत्य भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इससे पहले पार्ट वन वीडियो में आपको बता चुका हूँ, तो पार्ट वन वीडियो भी देख लीजिएगा। अभी जो आपका डेयरी उत्पादों का विपणन, अगर आपके पास परीक्षा देना है तो इसमें इस चैप्टर से भी आपको ऑब्जेक्टिव पढ़ लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप नोट कर लीजिए इन क्वेश्चनों को सभी का, नहीं तो आप इसका जो PDF वो भी डाउनलोड कर सकते हो। PDF कैसे डाउनलोड करोगे मैं आगे बताता हूँ, अभी याद रखिएगा, अभी मैं बताता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और ये वाला ऑब्जेक्टिव थोड़ा इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। अमूल का पूरा नाम तो यहाँ पर आप सभी को पता है, अमूल का पूरा नाम होता है आनंद मिल्क यूनाइटेड लिमिटेड, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ऐसे तो सभी ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट तो बता देता हूँ करके, ठीक है। तो नोट कर लो।
आपको दो अंक के लिए सबसे पहला जो क्वेश्चन पढ़ के आना है, कौन सा क्वेश्चन है, संतुलित आहार की परिभाषा लिखिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी यहाँ पर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा सभी के सभी इंपॉर्टेंट है। रियल पेपर के चक्कर में मत रहेगा, रियल पेपर आने वाला नहीं है। आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, शुरू से यहाँ पर मैं आपको तैयारी कर रहा हूँ। जब से मैंने यहाँ पर आपका जो सत्र चालू हुआ था तब से मैं आपको तैयारी कर रहा हूँ। जो बच्चे पहले से जुड़े होंगे सभी को पता है कि यहाँ पर आपको जेन्युइन मतलब यहाँ पर मैं आपको वही क्वेश्चन बताता हूँ जो कि आपके पेपर में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको तैयार करना है, संतुलित आहार किसे कहते हैं, ठीक है। संतुलित आहार की आपको परिभाषा बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैसा आहार जिसमें पशु की सभी आवश्यकताएं जैसे जीवन। अब यहाँ पर मैं फटाफट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अपने पास अभी ज़्यादा समय नहीं कि यहाँ पर मैं आपको समझाऊँ, ठीक है। अब यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, संतुलित आहार किसे कहते हैं, ऐसा आहार जिससे पशुओं की सभी आवश्यकताएं जैसे जीवन निर्वाह, उत्पादन तथा वृद्धि संबंधी आवश्यकताएं पूर्ण हो एवं पशु को स्वस्थ रखने के लिए सभी आवश्यक पोषक तत्व सही अनुपात और मात्रा में प्राप्त हो, संतुलित आहार कहलाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपको तैयार करना है, खनिज से प्राप्त होने वाले आवश्यक तत्वों के कोई चार नाम बताइए। तो यहाँ पर पहला कौन सा है, प्रोटीन, दूसरा है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा है वसा तथा लास्ट है खनिज लवण, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, वसा में घुलनशील किन्हीं चार विटामिन के नाम आपको बताना है। तो कौन कौन से विटामिन होते हैं वसा में, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. ABCD मतलब क्या जाना, यहाँ पर नोट करो पहले से। वसा में घुलनशील किन्हीं चार विटामिन के नाम है, तो विटामिन ए, डी, ई और के, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, निर्वाह आहार क्या है या निर्वाह राशन क्या है। अगर आपको पूछे निर्वाह आहार क्या है या निर्वाह राशन क्या है तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। क्या है, आहार की वह मात्रा जो एक ऐसे पशु का शरीर भार बिना बड़े घटे समान रखती है, जो न वृद्धि करता हो, ना उत्पाद करता हो और ना कोई कार्य करता हो। अतः आहार की वो मात्रा जो अमुक पशु को केवल शरीर रक्षा के लिए दी जाती है, निर्वाह आहार कहलाती है। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। आपको ये क्वेश्चन तैयार करना है, ऐसा नहीं कि यहाँ पर आप देख ले और यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं। आपको अगर आपके पास गाइड है, क्वेश्चन परीक्षा देने या कुछ भी, आप उसमें टिक कीजिए और इन्हें तैयार कीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, पशु आहार में प्रोटीन के आपको तीन कार्य बताना है। तो पशु आहार में मतलब पशु आहार में प्रोटीन के तीन कार्य नहीं, आपको दो कार्य याद करना है। कितने? दो, क्योंकि दो नंबर का क्वेश्चन है। तीन याद करोगे तो अच्छी बात है, दो दो तैयार कर ही लेना। पहला क्या, पशु आहार में उपस्थित प्रोटीन द्वारा पशु शरीर का मांस बनाता है। एक युवा पशु के शरीर का लगभग सत्रह परसेंट भाग प्रोटीन का बना होता है। ठीक है, दूसरा है प्रोटीन पशु आहार का संरचनात्मक ढांचा बनाता है। पशु शरीर में उपस्थित अधिकांश हार्मोन एवं सभी एंजाइम प्रोटीन स्वभाव के होते हैं। ठीक है, तीसरा है प्रोटीन दुग्ध, मांस एवं अंडा उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको दो तैयार करना है, क्योंकि दो नंबर के क्वेश्चन बता रहा हूँ। तीन याद कर लोगे तो अच्छी बात है, अगर पेपर में जाके एक आधा भूल जाते हो तो आपको याद रह जाएगा, दो तो लिखोगे। पशु आहार में मोटे मतलब दो तो तैयार कीजिएगा, तीन अगर आपके याद हो जाए तो अच्छी बात है। ठीक है, याद इसमें इतनी मतलब आपको यहाँ पर क्या है, एक बार पढ़ोगे तो अच्छे से याद हो जाएगा। क्या है, पशु आहार में मोटे चारे का महत्व लिखिए। ठीक है, तो पशु आहार में मोटे चारे का महत्व निम्नलिखित है, जैसे पहला है मोटे चारे पाचन तंत्र को सुचारू एवं सुगम बनाते हैं। दूसरा ये पशुओं के पेट भरने एवं तृप्ति प्रदान करने में मदद करते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना, आदर्श राशन क्या है, या तो इसके गुण पूछेगा, विशेषताएं पूछे, एक ही बात है, गुण पूछे या विशेषता एक ही बात है। पहले आदर्श राशन क्या वो समझो। आहार अथवा दाने का वह सम्मिश्रण जो पशु की समस्त आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर उसके शरीर भार के अनुसार उचित मात्रा में प्रतिदिन दिया जाता है, आदर्श राशन कहलाता है। अब अगर इसकी विशेषता या गुण की बात करें तो पहला है पाचनशीलता और दूसरा है भारी तथा पर्याप्त परिमाण। अब यहाँ पर इसके पॉइंट याद मत करना, इसको आपको वर्णन भी करना पड़ेगा। ठीक है, दो अंक फिर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको वसा के आपको कार्य तैयार करना, तो वसा के कार्य कौन कौन से आप देख सकते हो। पहला वसा पशु को शक्ति व चर्बी प्रदान करती है। दूसरा वसा शरीर को आवश्यक वसीय अम्ल प्रदान करती है। ठीक है, तीसरा वसा शरीर की सर्दी एवं गर्मी से रक्षा करती है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, पशु आहार में कार्बोहाइड्रेट के कितने दो कार्य। पहला है कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य शरीर को ऊर्जा प्रदान करना है। दूसरा ऊर्जा प्रदान करने में ग्लूकोज, सुक्रोज, स्टार्च आदि महत्वपूर्ण है। ठीक है, दूसरा ये शरीर के ताप को स्थिर बनाए रखने के लिए ऊर्जा देता है। ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, पशुओं के शरीर में विटामिन का आपको कोई दो कार्य, तो पहला कार्य क्या है, ये पशु शरीर में विभिन्न मेटाबॉलिक क्रियाओं को ठीक प्रकार से चलाने में सहायक है। दूसरा पशु की प्रजनन शक्ति बनाए रखने में बहुत आवश्यक है। ठीक है, और तीसरा यहाँ पर आप देख सकते हो। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्धक राशन क्या है, इसके दो कार्य लिखिए। तो पशु को निर्वाह राशन के अतिरिक्त दिया जाने वाला आहार जो उसकी वृद्धि, उत्पादन क्षमता अथवा उसके द्वारा निष्पादित शारीरिक क्रिया को ध्यान में रखकर दिया जाता है, वर्धक राशन कहलाता है। वर्धक राशन के रूप में मुख्यतः दाने दिए जाते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, नोट कर लो। ठीक है।
वर्धक राशन के आपको प्रमुख कार्य भी दिए गए, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको वसा में घुलनशील कि नहीं ये तो बता चुका हूँ, आदर्श राशन किसे कहते हैं ये भी बता चुका हूँ, पशु आहार में आवश्यक किन्हीं चार खनिजों के नाम भी बता चुका हूँ, जैसे कि नमक, हड्डी का चूरा, लोहा तथा आयोडीन। भोजन के लिए आवश्यक तत्वों के नाम तो यहाँ पर दिए गए, जिसके सभी के बारे में पढ़ा चुका हूँ, प्रोटीन के बारे में पढ़ा चुका हूँ, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, पानी, सभी को पता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, मध्य प्रदेश में जनवरी और फरवरी माह में प्राप्त होने वाले हरे चारों के नाम लिखिए, तो सभी को पता है ये तो मध्य प्रदेश मतलब अगर आप गाँव से बिलोंग करते हो या तो इसे तो सभी को पता रहता है, बरसीम, मक्का, रिजका, नेपियर घास, जुई, अल्फा घास, ठीक है। पाचन गुणांक याद करने का सूत्र, ठीक है। अब यहाँ पर पाचन गुणांक का सूत्र मतलब यहाँ पर अगर पाचन गुणांक क्वेश्चन आ जाए कि पाचन गुणांक कैसे ज्ञात करते हैं उसका सूत्र बताए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो पाचन गुणांक खाए गए चारे की मात्रा, उसमें से आपको गोबर में निकाली गई चारे की मात्रा को घटा देना, उससे फिर जो आंसर आएगा उसमें पूरे खाए हुए चारे की मात्रा का भाग दे देना, उसमें सौ का गुना कर देना, ठीक है। फिर यहाँ पर जो भी क्वेश्चन दे रहा हूँ वो नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पाचन गुणांक क्या होता है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो, सूत्रों पर बता चुका हूँ। क्वेश्चन ऐसा पूछा सकते हैं, पाचन गुणांक की परिभाषा लिखिए तथा सूत्र भी बताइए। तो किसी भी खाद्य में प्रत्येक पोषक तत्वों की वो प्रतिशत मात्रा जो पच जाती है उस पोषक तत्वों का पाचन गुणांक कहलाती है, और सूत्र यहाँ पर आप देख सक देख सकते हो, ठीक है, बता चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर मोटा चारा किसे कहते हैं, मोटा चारा के मैं आपको ऊपर यहाँ पर गुण बता चुका हूँ। वे चारे जिनमें रेशे की मात्रा 18% से अधिक तथा संपूर्ण पोषक तत्वों की मात्रा 60% से कम हो, मोटे चारे कहलाती है। क्या है, अद उद सॉरी उददलीय चारे के कोई चार उदाहरण आपको बताना है। तो पहला ज्वार की कड़बी, मक्का की कड़बी, जुई का चारा सॉरी जई का चारा, गन्ने का छिलका, नेपियर घास, हाथी घास, ठीक है, ये भी बता चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पर दो दलीय चारों के नाम ऊपर अदलीय बताया था, तो यहाँ पर पहला लोबिया, बरसीम, ठीक है। किस विटामिन की कमी से मूसड़ों में रक्त आ जाता है, विटामिन सी। किस विटामिन को रक्त स्रावरोधी विटामिन कहते हैं, विटामिन के। ये एक नंबर के क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना, साइलेज किसे कहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है और आपको ये तैयार करना ही करना है। क्या है, साइलेज किसे कहते हैं, साइलेज वह कटा हुआ एवं गड्ढों में दबाया हुआ चारा है जिसमें रसीलापन व हरापन। एक बार पढ़ के जाओगे तभी तो लिख पाओगे। यहाँ पर बच्चे समझते हैं कि सर मैं मन से लिख के जाऊँगा, तो मन से क्या लिखोगे, एक बार पढ़ोगे उसके बारे में पता रहेगा तभी तो लिखोगे। और ये आपका जो पशुपालन, आपका जो कृषि विज्ञान, फसल उत्पादन, बहुत ही सरल पेपर है। इनमें इतना आपको यहाँ पर इतना टेंशन नहीं लेना है कि यार मैं कब पढ़ूंगा, कब मेरे से तैयारी होगी कि नहीं। बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है एग्रीकल्चर का, एक बार पढ़ोगे, दो बार पढ़ोगे, इसमें आपके हंड्रेड परसेंट अच्छे से नंबर आते हैं। यहाँ पर आप जो लिखकर अगर एक बार पढ़ोगे और अगर आपने अपने मतलब आप जैसे मैं यहाँ पर आपको समझा रहा हूँ, अगर आप उसके हिसाब से लिख कर आओगे तब भी आपको यहाँ पर अंक मिलेंगे। आपको बस थोड़ी सी मेहनत करना है। अब अगर आप आलसी करोगे, आपको आप रियल पेपर के चक्कर में रहोगे तो फिर तो आप अपना साल खराब करोगे। अच्छे से यहाँ पर पिछले साल भी बहुत सारे बच्चों को मैं लैपटॉप दिला चुका हूँ, पिछले दो तीन साल से, तीन चार साल से मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ। दो हज़ार से मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, कोई वाला क्वेश्चन तैयार करके जाना है। यहाँ पर आप सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ क्या साइलेज किसे कहते हैं। साइलेज वह कटा हुआ एवं गड्ढों में दबाया हुआ चारा जिसमें रसीलापन व हरापन बना रहता है। इसमें हरे चारे के सभी गुण विद्यमान रहते हैं तथा किसी भी प्रकार की सड़न एवं दुर्गंध नहीं होती है। हरे चारे की कमी होने पर इसका उपयोग हरे चारे स्थान के हरे चारे के स्थान पर किया जाता है, ठीक है। साइलेज बनाने के लिए उन फसलों का उपयोग किया जाता है जिसमें प्रोटीन की मात्रा कितनी 4.5% तथा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक होती है। साइलेज के लिए मक्का एवं ज्वार की फसलें अधिक उपयोग होती है। इसके अतिरिक्त लुबिसिया, लूसन, जो एवं जोई भी सॉरी जई भी उपयुक्त होती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार जरूर कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, साइलेज की तीन गुण लिखिए। तो आपको दो ही गुण तैयार करना है। मैं आपको अब ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ कि आप यहाँ पर इतने क्वेश्चन मतलब ऐसे तैयार करो वैसे तैयार करो, नहीं, दो गुण तो दो ही गुण, ठीक है। पहला क्या, साइलेज का पीएच मान 3.5 से 4.2 के बीच होता है, बहुत ही सरल है। अब यहाँ पर ऐसा कौन सा आपको यहाँ पर गणित लगाना है कि मेरे को ये याद रखना है, कौन सा सरल तो है। साइलेज का पीएच मान 3.5 से 4.2 के बीच होता है। दूसरा, भीनी भीनी सुहानी गंध हो तथा स्वाद थोड़ा अम्लीय होना चाहिए। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइलेज खराब होने के तीन कारण लिखिए। तो सभी को पता है साइलेज बनाते समय अब साइलेज है क्या, एक चारा ही तो है, सॉरी एक चारा ही तो है। तो यहाँ पर सही कि यहाँ पर पढ़ा चुका हूँ साइलेज क्या है, यहाँ पर आप सभी को पता है, यहाँ पर पढ़ा चुका हूँ साइलेज एक क्या चारा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब ये खराब होने के आपको तीन कारण बताना है। तो साइलेज बनाते समय पर्याप्त अम्ल उत्पन्न नहीं होने से चारा सड़ गल जाता है तथा दुर्गंध युक्त चिपचिपा साइलेज बन जाता है, ठीक है। दूसरा, अधिक मात्रा में अम्लता उत्पन्न होने के कारण खट्टी साइलेज बनती है, ठीक है। और तीसरा, अपर्याप्त नमी रहने से हवा रह जाती है जिससे फफूंदी पैदा हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर भारत में साइलेज के कम चालन के आपको तीन कारण बताना है। तो पहला क्या, भारत में हरे चारे का उत्पादन बहुत कम है, अतः साइलेज बनाने के लिए चारा उपलब्ध नहीं हो पाता। और दूसरा, अधिकतर किसान साइलेज तथा उसके बनाने की तकनीकों से परिचित नहीं है, ठीक है। मतलब ये अभी यहाँ पर किसानों को इसके बारे में इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं है, जिसके कारण यहाँ पर भारत में साइलेज का कम चालन होता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, स्वाइलिंग किसे कहते हैं, इसके आपको तीन लाभ बताना है, या तो आपको इसका लाभ पूछेगा या तो परिभाषा पूछेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों एक साथ तो नहीं पूछेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सॉइलिंग क्या है, हरे चारे की फसल उगाकर खेत से ताज़ा चारा काटकर पशुओं को खिलाना सॉइल। अब ये कितना मतलब यहाँ पर कितना अच्छा क्वेश्चन है, एक बार पढ़ोगे आसानी से याद हो जाएगा। क्या है इसमें, यहाँ पर क्या बताया, हरे चारे की फसल उगाकर खेत से ताज़ा चारा काट कर, ठीक है, और पशुओं को खिलाना सॉइलिंग कहलाता है, ठीक है। अब ये मतलब यहाँ पर आपको ये वाला ये आंसर याद नहीं रहेगा का, हंड्रेड परसेंट याद रहेगा, बस आप थोड़ा सा एक बार पढ़ो, दो तीन बार वीडियो देख लो, दो बार वीडियो देख लो, ज़्यादा भी मत देखो, दो बार देख लो, तैयारी हो जाएगी। दूसरा यहाँ पर क्या है, जहाँ चारागारों की कमी हो तथा ऐसे तो आप अच्छे बच्चे हो तैयार करके जाओगे, ठीक है। अच्छी किस्म का चारा उगाया जाता है, वह दुधारू पशु पाले जाते हैं, वहाँ इस विधि का उपयोग करते हैं। सॉइलिंग का महत्व की बात करें, लाभ की बात करें तो पशुओं को ताज़ा और पौष्टिक चारा प्राप्त होता है। दूसरा, चारे का उत्पादन प्रति हेक्टेयर अधिक होता है, खेत की फ्रेशिंग करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। साइलेज के कोई तीन लाभ ऊपर बता चुका हूँ, अब यहाँ पर क्या ही देखना, या तो देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लिखा, अगर आप पेपर में आ गया तो अच्छे से थोड़ा मतलब ज़्यादा लिखोगे तो अच्छे नंबर मिलेंगे, ठीक है। ये तो उसके पॉइंट है, ठीक है। वैसे पॉइंट बना दोगे तो फिर इतनी भारी बात नहीं है कि आप यहाँ पर बना बना के लिख दोगे, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है का महत्व बताइए। अब यहाँ पर है के महत्व तो मैं बता दूंगा, ठीक है, इसकी मैं पहले पहले परिभाषा बताता हूँ कि है होता क्या है। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है कि आपको विशेषताएं भी दी गई है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना चाहते हो तो ले लीजिए। साइलेज बनाने की गर्त विधि के तीन आपको गुण बताना है, तो यहाँ पर दिए गए हैं, आप नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर है क्या, यहाँ पर ऊपर जैसे मैं बता चुका हूँ कि है क्या होता है, मैं आपको बताने वाला था। तो घास की सूखी हुई अवस्था को है कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तैयार जरूर कीजिएगा। घास की सूखी हुई अवस्था को है कहते हैं, जिसमें हरे चारे के सभी पोषक तत्व विद्यमान रहते हैं। है पत्तीदार होती है। है बनाने के लिए फसल को फूल आने के समय काटा जाता है, क्योंकि इस समय पोषक तत्व अधिकतम अनुपात में उपस्थित रहते हैं, परंतु कुछ कारणों से बनाते है बनाते समय पोषक तत्वों की हानि भी होती है, ठीक है। तो ऊपर इसके जो महत्व है बता चुका हूँ, नोट कर लो। उसके बाद पशु खाद्य समस्या के आपको निराकरण के मतलब कोई आपको दो तीन उपाय बताना है, तो यहाँ पर देख सकते हो। पहला है पर्याप्त मात्रा में दलहनी व अनाजी चारा लगाना चाहिए। दूसरा चारे के लिए उत्तम बीजों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हेस बनाते समय आपको ध्यान रखने वाली जो योग्य बातें हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार जरूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको पशु चिकित्सा में गंधक के आपको दो उपयोग बताना है। तो पहला क्या, पशु की खुजली दूर करने के लिए, दूसरा दाद एवं चर्म रोगों के मरहम बनाने में, तीसरा नीला थोथा मतलब कपूर सल्फेट, ठीक है, पशु के पेट के कीड़े मारने के लिए, और दूसरा है फुट बाथ के लिए, ठीक है। कॉपर सल्फेट, नीला थोथा को कॉपर सल्फेट बोलते हैं, ठीक है। पेड़ डुबकी फुटपाथ के दो कार्य लिखिए। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था, बहुत से जिलों में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था कि पेड़ डुबकी मतलब फुटपाथ के आपको दो कार्य बताए। तो पहला कार्य क्या है, जब यहाँ पर आप देख सकते हो कॉपर सल्फेट या फिनाइल का तनु घोल गौशाला के दरवाजे पर एक चौड़ा गड्ढा करके उसमें भर देते हैं। इसके दो लाभ है। पहला, जब पशु पशु जब पशु पशुशाला के बाहर या भीतर जाते हैं तो ये घोल उनके पैरों में लग जाता है, जिससे पशु का खुरपुका मुँह पुपा रोग से बचाव होता है, ठीक है। दूसरा, पशु के पैरों में चिपके परजीवी नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद पशु चिकित्सा में उपयोगी जीवाणुनाशक दवाओं के आपका नाम बताना, तो पहला पेनिसिलिन, टेरामाइसिन और तीसरा है ओस्मामाइसिन, क्लोरोमाइसिन, माइस्टिन, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर क्या है, बर्डिजो क्रिस्टर का आपको कार्य बताना है, सेचक का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रिडिजो क्रिस्टर क्या है, यह कैंचीनुमा यंत्र होता है। इसका उपयोग पशु के बधियाकरण के लिए किया जाता है। पशु के वृषण में रक्त ले जाने वाली नालिका स्पोमेट्रिक कार्ड को दबाकर रक्त प्रवाह खत्म कर देते हैं, जिसमें वृषण निष्क्रिय हो जाता है और पशु बधिया हो जाता है, ठीक है। सेचक के बारे में पूछा गया था, तो ये ताम चीनी की बनी हुई एक छोटी सी टंकी होती है जिसमें कीटनाशी घोल भरा होता है। इसे घाव धोने तथा सफाई करने के काम में लिया जाता है, लाया जाता है। इसके अतिरिक्त यह एनिमा लगाने में भी काम आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पशु चिकित्सा में उपयोग आने वाले के लिए आपको चार यंत्रों के आपको यहाँ पर नाम और उसके उपयोग बताना है। तो यहाँ पर देख सकते हो आपको कितने में पाँच बता रहा हूँ, आपको चार ही तैयार करना, पूछेगा आपको केवल दो, लेकिन आपको चार ये वाला पता नहीं रहता कि कौन सा पूछ ले। तो पहला खुरेरा यंत्र, प्रोब, फोर्सेप, कैंची और इसके बॉडी जो क्रिस्टल, इसके आपको कार्य याद करने का जाना है, मतलब उपयोग, ठीक है।
उसी प्रकार कैथेटर के बारे में पढ़ के जाना है, फिर स्पिचुला के बारे में, ये पांचों पढ़ लीजिएगा, ठीक है। एक एक बार पढ़ के जाने का, मतलब यहाँ पर जो टिक किए वो तो याद करना ही करना है, लेकिन एक बार सभी मतलब आप यहाँ पर देख लीजिए इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ आपको, मतलब यहाँ पर सभी एक बार पढ़कर तो जाना ही जाना है, ठीक है। उसके बाद पोटेशियम परमैंगनेट तथा मैग्नीशियम सल्फेट के आपको दो दो कार्य है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर ये वाले जो यहाँ पर आपको ये ज्वर, ज्वरहारी, पीड़ाहारी, प्रतिजैविक, वमनकारी तथा कफ निसारक के बारे में पढ़ के जाना है, इनका उपयोग क्या किया जाता है, तो ये आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। वमनकारी औषधि क्या है, पशु चिकित्सा में उपयुक्त चार वमनकारी औषधियों के नाम बताएं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, नोट कर लो। उसके बाद पशु चिकित्सा में विज्ञान में काम आने वाली किन्हीं चार सामान्य औषधियों के नाम आपको यहाँ पर दिए गए, नौसादर, sodium bicarb, iodine, borax, chloroform, ठीक है। उसके बाद पशु चिकित्सा में फिटकरी के आपको दो उपयोग बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, तो ये वाला क्वेश्चन तैयार करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको मछलियों की प्रमुख नस्लों के नाम आपको बताना है, तो प्रमुख नस्लें कौन कौन सी है, कतला, रोहू, कालबासु, मृगाल, रेवा, मागुर, कॉमन कॉर्प आदि, ठीक है। उसके बाद कतला मछली की प्रमुख विशेषताएं, दो विशेषताएं हंड्रेड परसेंट तैयार करके चले जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करना है तो करना है, अभी मेरे साथ याद करिए। पहला क्या होता है कतला मछली की विशेषता, इनका थूथन चौड़ा, मुंह बड़ा तथा निचले ओष्ठ काफी उभरे होते हैं, याद कीजिए, दो बार पढ़िए। ये तीव्र गति से वृद्धि करती है, कतला मछली तीव्र वृद्धि, तीव्र गति से वृद्धि करती है, इनका शरीर बड़े बड़े हल्को शुल्कों से ढका रहता है, ठीक है। इनकी लंबाई 180 सेंटीमीटर तक होती है। इसी प्रकार एक रोहू मछली का भी पूछेगा आपको, या तो अंतर पूछेगा तो अलग अलग पूछेगा। ये कतला के बाद दूसरी सबसे तीव्र गति से वृद्धि करने वाली मछली है, कौन सी, रोहू मछली। इसका शरीर लंबा तथा पिछले सतह पर नीले या भूरे दूसरे रंग का होता है, इसके मीन पंख धूसर लाल या काले होते हैं, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर आपको यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है। मछली पालन का आपको आपको लाभ याद करना है, तो यहाँ पर पहला उत्तम भोज्य पदार्थ की प्राप्ति, रोजगार की प्राप्ति, औद्योगिक उत्पाद बनाने में जैसे खाद, मत्स्य तेल या कॉड लीवर ऑयल आदि, गोंद आदि, ठीक है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नर्सरी तालाब का आकार क्या होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार पूछा गया था आपके प्री बोर्ड में। नर्सरी तालाब का आकार मछलियों के अनुपात में रखा जाता है ताकि मछलियों की अति भीड़ से बचाया जाए। एक स्थिर नर्सरी तालाब, नर्सरी तालाब का आकार कितना होता है, पचास से साठ इंटू तीस से चालीस से चार से पाँच होना चाहिए, ठीक है, नोट कर लो। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मछली पालन, मत्स्य पालन व्यवसाय की आपको प्रमुख समस्याओं का आपको बारे में वर्णन करना, तो यहाँ पर दिया गया है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको जो सूअरों के जीवाणु एवं विषाणु जनित रोगों के आपको दो दो नाम बताना, तो यहाँ पर दिया गया सूअरों के रोग नियंत्रण के उपाय, ये वाले क्वेश्चन तैयार करना है, ठीक है। और ये वाले क्वेश्चन भी तैयार करना है, आपका जो सूकर पालन का जो आपका आठवां जो चैप्टर उसमें से ये वाले क्वेश्चन तैयार करना है। सूकर की प्रमुख विदेशी नस्लों के नाम, चर्बी वाले सूअरों के चार नस्लों के नाम, सुअर के रोग नियंत्रण के ऊपर ऊपर बता चुका हूँ, सूकर में होने वाले रोगों के नाम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कोई दो देसी तथा विदेशी मछलियों की प्रजातियों के नाम, ये आपको अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें भी ये वाला क्वेश्चन भी पूछा गया था। अगर देसी की बात करें तो कतला, रोहू, और यहाँ पर ऊपर बता चुका हूँ। विदेशी की बात करें तो कौन कौन से हो गए, मिरर और चर्म, सामान्य carp, silver carp, grass carp, ठीक है, तो याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर हाइपोफाइजेशन तकनीकी क्या है, तो आपको ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको मत्स्य पालन हेतु तालाब के प्रकार, तो कौन कौन से तालाब, नर्सरी तालाब जिसके बारे में ऊपर बता चुका हूँ, पालन तालाब और संचय तालाब, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन, जो लास्ट क्वेश्चन है, शक्कर विपणन और सुअरों के नमकीन मांस वाली दो किस्मों के नाम लिखे। अभी आपका प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें पूछा था, ठीक है।
तीन अंक के लिए जो सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ के आना, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन अंक के लिए आपको ये क्वेश्चन तैयार करना है तो तैयार करना है। क्वेश्चन क्या है, मक्खन बनाने की देसी विधि की कोई तीन हानियाँ या दोष लिखिए। यहाँ पर आपको तीन लिखना है, चार नहीं तीन, ठीक है। मक्खन बनाने की देसी विधि की कोई तीन हानियाँ या दोष लिखिए। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें भी ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, त्रैमासिक में भी पूछा गया था, अर्धवार्षिक में पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि इसका आंसर क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हो देसी विधि से मक्खन बनाने में निम्नलिखित हानियाँ होती है। पहला, मक्खन में पानी की मात्रा अधिक रह जाती है, और दूसरा है मक्खन में कर्ड की मात्रा अधिक रह जाती है, और तीसरा दूध में उपस्थित विटामिन बी टू और सी भी नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। चौथा है मक्खन अधिक समय तक अच्छी स्थिति में नहीं रख सकते, खाद्य महत्ता घट जाती है, ठीक है। और पांचवा क्या, मक्खन में धुएँ की गंध उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर पांच बता रहा हूँ, जिसमें से आपको तीन हानि हंड्रेड परसेंट तैयार करके आना है, क्योंकि आपका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको तीन अंक चाहिए तो ये वाले क्वेश्चन तैयार करना है। यहाँ पर मैं आपको जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा सभी के सभी इंपॉर्टेंट है, तो तैयार करना है, तैयार करना है तो करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, क्रीम के प्रकारों के नाम तथा वसा प्रतिशत लिखिए। या तो पूछे कि वसा प्रतिशत के आधार पर क्रीम के प्रकारों का वर्गीकरण कीजिए, वसा प्रतिशत के आधार पर क्रीम का वर्गीकरण कीजिए, तो आपको ये वाला आंसर लिखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्रीम का वर्गीकरण वसा की प्रतिशत मात्रा के आधार पर निम्न प्रकार से है, जैसे कि पहला है टेबल टेबल क्रीम, दूसरा है पतली क्रीम, तीसरा है कॉफी क्रीम, इसमें 20 से 25 परसेंट वसा होती है, ठीक है। जो ऊपर के तीन है कौन कौन सा है, टेबल क्रीम, पतली क्रीम और कॉफी क्रीम, उसमें 20 से 25 परसेंट वसा होती है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हो व्हिप क्रीम, उसमें कितनी व्हिप क्रीम में कितनी होती है, तो इसमें होती है 30 से 40 परसेंट वसा। और जो लास्ट है दो है गा, गाढ़ी क्रीम और प्लास्टिक क्रीम, इसमें 60 से पिचासी परसेंट वसा होती है, ठीक है। तो नोट कर लो, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, क्या है, मक्खन में नमक क्यों मिलाते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको तैयार करना ही करना है। तो क्या क्वेश्चन है कि मक्खन मक्खन में नमक क्यों मिलाते हैं, तो मक्खन में नमक मिलाने सॉरी मक्खन में नम मक्खन में नमक निम्नलिखित कारणों से मिलाते हैं। पहला है मक्खन में पानी की अतिरिक्त मात्रा कम हो जाती है, दूसरा है मक्खन में जीवाणु नहीं पनप पाते जिससे वो अधिक समय तक संरक्षित रह सकता है, और तीसरा है मक्खन का स्वाद बढ़ जाता है, और लास्ट है मक्खन का अवरण बढ़ जाता है, ठीक है। चार बता रहा हूँ, उसमें से आपको जो तीन अच्छे से याद हो जाए वो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, घी बनाने की पूर्व स्तरण पूर्व स्तरण विधि के कोई चार लाभ लिखिए, तो आपको चार नहीं केवल तीन लाभ याद करना है। क्या है, घी बनाने की जो पूर्व स्तरण विधि उसके आपको तीन लाभ तैयार करना है। तो तीन लाभ कौन कौन से, पहला लाभ है कम ईंधन की आवश्यकता होती है, दूसरा उत्पादन लागत में कमी आ जाती है, तीसरा अच्छे किस्म का घी बनता है, चौथा घी में घी में कम मात्रा में अम्लता रहती है, पांचवा घी लंबे समय तक ताज़ा बना रहता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, मक्खन की उपयोगिता चार बिंदुओं में स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला क्या, आइसक्रीम एवं घी बनाने में, दूसरा है बेकरी उद्योग में क्रीम रोल एवं पेस्ट्री तैयार करने में, और तीसरा है सॉस एवं चटनियों के निर्माण में, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार कर जाना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बटर, बटर क्या है, बटर वर्कर किसे कहते हैं, बटर की वर्किंग की, की जाती है, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, बटर वर्कर किसे कहते हैं, बटर की वर्किंग क्यों की जाती है। तो यहाँ पर आप आंसर नोट कीजिए। बटर वर्कर एक लकड़ी की बनी हुई टेबल होती है, इस टेबल पर एक बेलन लगा होता है, बटर की लकड़ी के चम्मच से वर्किंग टेबल पर डालकर रोलर चलाते हैं, इसे वर्किंग कहते हैं, ठीक है। अब इसके उद्देश्य की बात करें तो मक्खन की रचना व रंग अच्छा हो जाता है, दूसरा अतिरिक्त पानी बाहर निकल जाता है, तीसरा बटर में रंग तथा नमक मिल जाता है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, क्रीम का पकाना क्या है, इसके दो लाभ लिखिए। तो क्रीम प्राप्त करने के बाद उसे मक्खन तैयार करने के पहले समान ताप पर गर्म किया जाता है, इसे लगभग 10 से 12 घंटे गर्म करते हैं, इस क्रिया को क्रीम पकाना कहते हैं, ठीक है। इसके दो लाभ निम्नलिखित है। पहला, क्रीम पकाने से उसमें वाष्पशील तथा गंधमयी गैस निकल जाती है, और दूसरा मक्खन सुवास वाला होता है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रीम सेपरेटर का आपको नामांकित चित्र तैयार करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर दिया गया है, इस चित्र को आपको अच्छे से पढ़ लेना है, जो कि आपके पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन अंक के लिए आपको यहाँ पर जो आपका नेक्स्ट चैप्टर उसमें से तैयार करना है अच्छे दही के पाँच गुण। तो आपको यहाँ पर पाँच गुण नहीं, केवल तीन गुण तैयार करना है, क्योंकि ये तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि यहाँ पर तीन गुण कौन कौन से, बहुत ही यहाँ पर आपको त्रैमासिक के लिए भी ये वाला क्वेश्चन पढ़ाया था, अर्धवार्षिक के लिए भी पढ़ाया था, प्री बोर्ड में भी बताया था, और यहाँ पर वार्षिक के लिए भी बता रहा हूँ। तो ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तैयार जरूर कीजिएगा। क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो, दही के कोई तीन गुण, तो पहला है दही में 0.65 से 0.75% अम्लता होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा, दही में खट्टेपन की गंध नहीं आनी चाहिए। तीसरा, दही में डाई एसिटाइल की मधुर गंध होनी चाहिए, ठीक है। पांच बता रहा हूँ, उसमें से तीन आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, पनीर की परिभाषा एवं तीन प्रकारों के नाम लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पनीर की परिभाषा क्या है। पनीर वो दुग्ध उत्पाद है जो दूध में उपस्थित केसिन के स्कंदन से बनाया जाता है तथा इसमें वसा, जल में घुलनशील एवं अघुलनशील लवण, लैक्टोज और एल्ब्यूमिन भी उपस्थित रहते हैं। पनीर के तीन प्रकार निम्नलिखित है, जैसे कि पहला है मृदु पनीर, इसमें कॉटेज पनीर तथा कैमेट पनीर आते हैं। दूसरा है दृढ़ पनीर, चेडर पनीर, और तीसरा है अति दृढ़ पनीर जैसे कि पार्मेसन, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर प्रयोगशाला में दही बनाने की विधि का वर्णन तो यहाँ पर दिया गया है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको जामन किसे कहते हैं, अच्छे जामन की विशेषता है, या तो पूछेगा जामन किसे कहते हैं, या तो पूछे आपको अच्छे जामन की तीन विशेषताएं। तो यहाँ पर आप समझ जाइए पहले अच्छे जामन होता है क्या, वो देखिए अच्छे जामन की तीन विशेषता भी पूछ सकता है या तो परिभाषा भी पूछ सकता है, तो दोनों तैयार करिए। उसके यहाँ क्या बोला, जामन की परिभाषा है तो दुग्ध पदार्थ का वह जीवाणु संवर्धन है, मतलब कल्चर है, जो दूध या क्रीम में वांछित सुवास एवं सुरभि पैदा करने के लिए मिला जाता है। जामन दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक जामन तथा संवर्ध शुद्ध संवर्धन जामन, ठीक है। इसकी विशेषता की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो विशेषता कौन कौन सी है, तो यहाँ पर आप नोट कीजिए। जामन में स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस व क्रेमिनस तथा सुगंध पैदा करने वाले एल साइट्रोवेट्रस तथा एल रिक्टोमिक बैक्टीरिया होना चाहिए। दूसरा, जामन में दुग्ध दुर्गंध पैदा करने वाले जीवाणु ई कोलाई या ईस्ट व मोल्ड्स आदि नहीं होना चाहिए। और तीसरा, जामन में 0.8 से 0.9 प्रतिशत अम्लीयता होने चाहिए, ठीक है। और जामन का जो पीएच मान होता है 4.1 से 4.3 होना चाहिए। और जामन प्रबल एवं शीघ्र अम्लता पैदा करने वाला हो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, दही की खाद्य महत्ता कौन कौन सी है। दही की आपको तीन विशेषताएं बताना। तो पहली है दही से दूध अधिक पाचक होता है। दूसरा, ये शरीर की गर्मी को शांत कर पाचन शक्ति बढ़ाता है। तीसरा, दही की अम्लता 0.7 से 0.9 परसेंट होने के कारण कैल्शियम व फास्फोरस अधिक मात्रा में घुलनशील होते हैं जो उपभोक्ता को प्राप्त होते हैं। और चौथा, दही शीघ्र शक्तिदायक और कार्य क्षमता बढ़ाता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, खोआ का आवरण क्या है, सूत्र सही समझाना है। तो खोआ का आवरण यहाँ पर दिया गया है और उसका जो सूत्र है रन प्रतिशत है वो भी दिया गया है। जामन किसे कहते हैं ऊपर बता चुका हूँ। रबड़ी की परिभाषा आपको तैयार करना है, ठीक है। तो रबड़ी की परिभाषा आप यहाँ पर देख सकते हो। रबड़ी एक मीठा संघनित पूर्ण दुग्ध पदार्थ है जिसमें कोलोडेट क्रीम की परतें होती है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर रबड़ी का आपको औसत संगठन तैयार करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है और ये तो तैयार करना ही है, ठीक है। संगठक की बात करें तो जल, वसा, प्रोटीन, लैक्टोज, भस्म, शक्कर। प्रतिशत की बात करें तो जल है चालीस और वसा बीस, प्रोटीन दस, लैक्टोज सत्रह, भस्म दो और शक्कर बीस, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, कठोर पनीर या चेडर पनीर बनाने का प्रभावी आरेख खींचिए। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, तो कैसे बनाना है यहाँ पर आप देख सकते हो। कठोर पनीर बनाने की विधि को निम्नलिखित प्रभावी आरेख से समझा जा सकता है। कठोर पनीर बनाने का प्रभावी आरेख, दूध को कितने पिचासी फ़ारेनहाइट तक गर्म करने पर गर्म कर जामुन डालकर पकाना, उसके बाद रेनेट मिलाना, ठीक है, इसे बनाना आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, कर्ड काटना, उसके बाद कर्ड तोड़ना और नमक मिलाना, फिर कपड़े में लपेटकर हुप में दबाना, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, कुल्फी क्या है और आइसक्रीम एवं कुल्फी में आपको अंतर बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको ये वाला जो चैप्टर है, आपका जो हिमकृत ड्रीत वाला आपका जो चैप्टर है, हिमकृत ड्री वाला जो चैप्टर है, उसमें से ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइसक्रीम और कुल्फी में अंतर हंड्रेड परसेंट पूछेगा, तीन अंक में आपको ये क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो क्या है, आइसक्रीम का संगठन निश्चित होता है जबकि कुल्फी का जो अनिश्चित होता है। आइसक्रीम का जो संगठन होता है वो कैसा होता है, निश्चित होता है, जबकि कुल्फी का जो संगठन होता है वो अनिश्चित होता है। बहुत ही सरल है, याद रखिए, आइसक्रीम का निश्चित संगठन निश्चित होता है और कुल्फी का अनिश्चित, ठीक है। आइसक्रीम में हवा भरकर उसका आयतन बढ़ाते हैं, जबकि कुल्फी में हवा भरकर उसका आयतन नहीं बढ़ाते, ठीक है। आइसक्रीम में हवा भरकर उसका जो आयतन वो बढ़ा देते हैं, लेकिन कुल्फी में ऐसा नहीं होता, उसमें हवा भरकर आयतन नहीं बढ़ाते। तीसरा, आइसक्रीम बनाने की विधि कुल्फी की अपेक्षा कठिन है, ठीक है। तो आइसक्रीम बनाने की जो विधि होती है वो कुल्फी की अपेक्षा किसी कठिन है, मतलब आइसक्रीम बनाने की जो विधि है वो कठिन है और कुल्फी बनाने की जो विधि है वो आइसक्रीम की अपेक्षा सरल है, ठीक है। आइसक्रीम में वसा आठ से बाईस परसेंट होती है, जबकि कुल्फी में पाँच से दस परसेंट होती है। आइसक्रीम में फिर वसा तो बता चुका हूँ, ठीक है। आइसक्रीम में चीनी 12 से 18 परसेंट, जबकि कुल्फी में 12 से 20 परसेंट होती है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर व्यापारिक रूप से तैयार आइसक्रीम का आपको संगठन बताना है, तो यहाँ पर देख सकते हो आप, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन बताता हूँ सभी के सभी इंपॉर्टेंट है, तैयार करना है। अभी आपके पास कितने पंद्रह दिन ही तो पढ़ना है, पंद्रह दिन ईमानदारी से पढ़ लो, रियल पेपर के चक्कर में मत रहो। आपका भाई जो क्वेश्चन बता रहा है उनकी तैयारी करके चले जाओ। और इससे पहले मैं आपको दो अंक के जो क्वेश्चन वो बता चुका हूँ, उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इसके बाद जाकर देख लीजिएगा। उसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें आपको चार अंक एक अंक सभी क्वेश्चन में कवर करा दूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर प्रेस कर लो अगर नहीं हो तो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर तैयार करना है आइसक्रीम के गुणों को प्रभावित करने वाले आपको कारक बताना है, तो वो कौन कौन से कारक है आप यहाँ पर देख सकते हो। पहला है प्रयोग में आने वाले पदार्थों के गुण, दूसरा है मिश्रण तैयार करने में स्वच्छता की सावधानी, तीसरा है मिश्रण तैयार करने की विधि, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर लिखा है जरूर तैयार कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपकी एग्जाम में वाला क्वेश्चन आएगा तो तैयार जरूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको कुल्फी का संगठन बताना है, तो कुल्फी का संगठन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर घर में तैयार की गई आइसक्रीम का आपको संगठन बताना है, तो नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद दुग्ध चूर्ण की परिभाषा तथा दुग्ध चूर्ण के चार उद्देश्य बताना, या तो आपको परिभाषा पूछेगा या तो इसके उद्देश्य बताएगा। तो इसकी जो परिभाषा मैं अभी बताता हूँ, पहले उद्देश्य नोट कर लो। उद्देश्य क्या है, दुग्ध चूर्ण बनाने के तीन उद्देश्य निम्नलिखित है। पहला, ठोस दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। दूसरा, आपात स्थिति में दूध की कमी को पूरा कर दुग्ध की आपूर्ति को आसान बनाना। तीसरा, शिशु आहार के रूप में। और चौथा, दूर स्थानों तक पहुंचाने में आसानी, ठीक है, एवं कम खर्चे हो। उसके बाद यहाँ पर जो परिभाषा वो नोट कर लो। तो दुग्ध चूर्ण की परिभाषा क्या है, दूध को कम तापमान पर सुखाकर तैयार किया गया वो सूखा पदार्थ जिसे पुनः द्रव के रूप में पुनः द्रव द्रव के रूप में प्रयोग किया जा सकते दुग्ध चूर्ण कहते हैं, ठीक है। इसमें कम से कम 26 परसेंट दुग्ध वसा तथा पंचानवे परसेंट कुल ठोस पदार्थ की मात्रा होना आवश्यक होता है। ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है, दुग्ध चूर्ण बनाने की आपको तीन विधियाँ बताइए, तो वो कौन कौन सी विधियाँ यहाँ पर आप देख सकते हो। पहला है वायुमंडलीय बेलन शुष्कन विधि, दूसरा है निर्वात बेलन शुष्कन विधि और तीसरा है फुहार शुष्कन विधि, ठीक है। नोट कर लीजिए, ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकता है, तो ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है तो करना है, ठीक है। उसके बाद संघनित दूध की आपको विशेषताएं बताना है। तो पहले तो संघनित दूध होता क्या वो समझिए। दूध से अधिकांश जल की मात्रा को वाष्पीकरण द्वारा अलग करके चीनी मिलाकर अथवा बिना चीनी के प्राप्त चीनी के प्राप्त किए गए गाढ़ा पदार्थ को संघनित दूध कहते हैं। अब इसकी विशेषताएं की बात करें तो ये एक गाढ़ा दुग्ध पदार्थ है, दूसरा ये मीठे स्वाद का होता है, तीसरा इसे अधिक समय तक संरक्षित रखा जा सकता है, इसमें नाइन पॉइंट वन परसेंट वसा होती है, कम जगह में अधिक मात्रा में रखा जा सकता है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको संघनित दूध की परिभाषा ऊपर बता चुका हूँ। मीठा संघनित तथा वाष्पित दूध किसे कहते हैं पढ़ लीजिए। संघनित दूध के उपयोग की बात करें तो चाय या कॉफी बनाने में, खीर बनाने में, आइसक्रीम बनाने में, मिठाई बनाने में, बहुत ही सरल है, ठीक है, नोट कर लो।
उसके बाद आपको यहाँ पर दूध पाउडर बनाने की विधियाँ बताना है, तो फुहार शुष्कन विधि तथा ड्रम शुष्कन विधि, मीठा संघनित दूध का संगठन, तो उसकी भी परिभाषा ऊपर बताता हूँ और यहाँ पर संगठन भी है, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर शुद्ध दुग्ध चूर्ण का संगठन है, उसे बनाने की दो विधियों का नाम बता चुका हूँ, संघनित वाला बता चुका हूँ। दुग्ध चूर्ण के उपयोग की बात करें तो शिशु आहार के रूप में चाय कॉफी बनाने में अभी ऊपर बताया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल्क पाउडर बनाने की विधि को समझाए, या तो ये वाला क्वेश्चन इस प्रकार पूछ सकता है, दुग्ध चूर्ण बनाने के लिए फुहार शुष्कन विधि को समझाए।
यहाँ पर आपको चार अंक के लिए जो सबसे पहला जो क्वेश्चन पढ़ना है वो क्वेश्चन कौन सा है, तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये जो पहले मतलब ये वाला जो चैप्टर आपका जो चैप्टर, इस चैप्टर में से पहले चार नंबर के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, यहाँ पर केवल चार ऑब्जेक्टिव पूछे जाते थे। लेकिन इस बार इस चैप्टर में से आपको यहाँ पर चार नंबर के क्वेश्चन पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको किस प्रकार से क्वेश्चन तैयार करना है, आप यहाँ पर देखिए, आपको पूछेगा थनैला रोग के फैलने के आपको दो कारण लिखिए और उसके साथ ही उसके दो उपचार लिखिए, या तो आपको पूछ सकता है कि थनैला रोग के कोई दो लक्षण लिखिए और उसके कोई दो उपचार लिखिए। तो आपको ये तीनों क्वेश्चन तैयार करके जाना है। तीनों क्वेश्चन एक साथ नहीं मिलेंगे, लेकिन इन तीनों में से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एक साथ मिलेगा। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें आपको पूछा गया था कि थनैला रोग फैलने के दो कारण लिखिए एवं उसके दो उपचार लिखिए। तो आपको ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है, इसलिए यहाँ पर आपको थनैला रोग के आपको लक्षण भी तैयार करके जाना है। थनैला रोग के कोई दो लक्षण की बात करें तो यहाँ पर पहला रोग जो पहला लक्षण है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो थनैला रोग के दो लक्षण निम्नलिखित है। पहला, थनैला रोग ग्रसित पशु का दूध नमकीन होता है। दूसरा है स्ट्रिप कप परीक्षण के दौरान दूध में थक्का बना होता है, ठीक है। और दूसरा है थनैला रोग के आपको उपचार के बताना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला उपचार क्या है, टीट साइफन और थन से दूध निकालकर थन में आर्माइसिन, यूडोपेक, पेनिसिलिन आदि ट्यूब टीट साइपिन साइफन से थन में चढ़ा देते हैं, ठीक है। और दूसरा है डेप्सोन के तेलीय घोल थनों के अंदर इंजेक्शन द्वारा देते हैं, ठीक है। उसके बाद थनैला रोग फैलने के आपको यहाँ पर कारण बताना, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह रोग पशु के थनों में चोट लगने अथवा गलत पशु प्रबंध जैसे गीले एवं ठंडे फर्श पर पशुओं के बैठने के परिणाम स्वरूप थन नली में जीवाणु के प्रवेश द्वारा फैलता है। दूध दोहने वाली मशीनों द्वारा यह संक्रमण अधिक हो जाता है, ठीक है। तो ये वाले क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो तीन क्वेश्चन है, मतलब यहाँ पर पहले यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन इस चैप्टर से पहली बार चार नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको ये सभी तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद आपको इस चैप्टर से क्वेश्चन तैयार करना है, तो ये वाला क्वेश्चन आपको तैयार करना है, लंगड़ी रोग के कारक, लक्षण, रोकथाम एवं उपचार लिखिए। अब यहाँ पर आपको पूछ सकता है लंगड़ी रोग के आपको दो कारक बताइए, उसके दो उपचार लिखिए, या तो आपको पूछेगा दो लक्षण लिखिए, दो रोकथाम लिखिए, रोकथाम और उपचार एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले समझिए कि लंगड़ी रोग होता क्या है। तो यहाँ पर आप देखिए लंगड़ी या ब्लैक क्वार्टर, अगर आपको ब्लैक क्वार्टर भी कहे तो भी आपको ये लिखना है, एक अति संक्रामक परंतु बिना छुआछात वाली बीमारी है जो दुधारू पशु एवं भेड़ों में होती है। इस बीमारी की मांसपेशियों में सूजन, अविसरकता, अवशेषों के फैलने से रक्त में उत्पन्न विषैला प्रभाव एवं उच्च मृत्युता द्वारा परिभाषित किया जाता है, ठीक है। संक्रमण विधि की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस रोग का संक्रमण मुख्यतः अन्न नली तथा त्वचा द्वारा होता है। जब कोई स्वस्थ पशु जीवाणु से संदूषित घास अथवा चारा खाता है तथा इसके साथ ही उसकी अन्न नली में जीवाणु का संक्रमण हो जाता है। इसके अतिरिक्त खुले घावों अथवा खरोंच से भी जीवाणु का संक्रमण होता है, ठीक है। कारक की बात करें तो इस बीमारी का जो कारक है वो क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हो क्लोस्ट्रीडियम सेवयम नामक ग्राम धनात्मक अवयवीय श्वसन वाला स्पोर निर्माण करने वाला छड़ आकृति का जीवाणु है। इस जीवाणु के बीजाणु पर्यावरणीय परिवर्तन एवं रोग रोग रोगाणुनाशक से अप्रभावित रहते हैं तथा मिट्टी में कई वर्षों तक जीवित बने रहते हैं। ठीक है, इसके लक्षण की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बीमारी की सबसे बड़ी पहचान अग्र एवं पश्च पाँवों परंतु घुटनों के ऊपर की मांसपेशियों का सूजना जैसे घेस भरे होने के कारण रगड़े जाने पर चटचाहट की आवाज़ देते हैं। ठीक है, दूसरा इस बीमारी में बुखार, लंगड़ापन एवं प्रभावित क्षेत्रों के मांसपेशियों में ऐंठन लक्षण दिखते हैं। ठीक है, तो नोट कर लो लक्षण। उसके बाद अगर हम इसके रोकथाम या उपचार की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो रोग कैसे कर सकते हो, इसका जो उपचार कैसे कर सकते हो। देखिए रोग के लिए आपको सफाई पर ध्यान देना तथा निराधात्मक एवं संरचनात्मक उपचार इस बीमारी को रोकने का मुख्य उपाय है। दूसरा, मरे हुए पशुओं के शरीर को पुनः जला देना चाहिए। और तीसरा है पशुओं में होने वाले घावों का उपचार तुरंत करना चाहिए। और रोकथाम की बात करें तो रोग, रोगग्रस्त पशु के घावों के पास पेनिसिलिन एवं टेट्रासाइक्लिन की सुई लगानी चाहिए। और दूसरा है सल्फाथियोजेल एवं एंटीटॉक्सिक सीरम भी इस बीमारी में प्रभावी दवाई है। ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है। जीवाणु द्वारा फैलने वाले के लिए चार पशुओं के आपको नाम बताना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर जीवाणु द्वारा फैलने वाले चार पशु रोग निम्नलिखित है। पहला गोलखोटू, इसका यहाँ पर यहाँ पर दिया है। ठीक है, विश्व ज्वर तो आप थनैला रोग, लंगड़ी रोग आप नोट कर लो। ठीक है, इसके बारे में भी पढ़ा चुका हूँ। गोलगोटू रोग के लक्षण तथा उपचार लिखिए, तो यहाँ पर आप नोट कर लीजिए, इसका भी आंसर नोट कर लीजिए फटाफट, सभी के क्वेश्चन का आंसर नोट करिए। चार अंक के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार नंबर के टोटल आपको चार क्वेश्चन पूछेगा तो आपको इतने क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, पशुओं में विश्व ज्वर रोग के लक्षण है, उसकी रोकथाम की विधियों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन भी अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ पर आंसर दे रहा हूँ। ठीक है, नोट करते जाइए। ठीक है, जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ सभी का स्क्रीनशॉट लेते जाइए, नहीं तो अगर आपके पास परीक्षा अध्ययन परीक्षा आपके पास बुक है, आपके पास नोट्स है तो उसमें टिक कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नोट करना इंपॉर्टेंट है। आंसर आप कहीं से भी पढ़कर जाओ, लेकिन आंसर मतलब क्वेश्चन तो आपको पता रहना चाहिए कि हमें ये क्वेश्चन तैयार करना है। ठीक है, उसके बाद थनैला रोग के बारे में तो ऊपर बता ही चुका हूँ। ठीक है, सभी क्वेश्चन मतलब पढ़ा चुका हूँ ऊपर। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर जो नेक्स्ट चैप्टर है पशुओं की जाँच, उसमें से आपको चार नंबर का क्वेश्चन पूछेगा तो आपको ये वाला चैप्टर ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है। पशुओं की आयु ज्ञात करने के लिए चार विधियों के नाम लिखिए और इनका वर्णन भी करना है। अब यहाँ पर मैं विधि तो दे चुका हूँ, क्योंकि यहाँ पर इसका जो वर्णन है वो मैं आपको Telegram Channel पर दे दूंगा, कोई बात नहीं, मैं इसकी जो विधियों की भी मैं आपको वर्णन भी दे दूंगा। पहले आप विधि तो नोट कीजिए। पशुओं की आयु ज्ञात करने की किन्हीं चार विधियों के नाम लिखिए। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें चार नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहला क्या है, निम्नलिखित विधि है। पहला पशु अभिलेख द्वारा, दूसरा साधारण दशा देखकर, तीसरा खुरों को देखकर, चौथा है सींगों के छल्ले देखकर और पांचवा है दांतों द्वारा। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, पशुओं की जांच करने की विधियों के नाम लिखिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें अथवा में पूछा गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पशु की जांच की निम्नलिखित विधियां अपनाई जाती है, जैसे कि पहला है वंशावली जांच विधि, दूसरा है समूह जांच विधि, तीसरा है संतति जांच विधि, चौथा है गुणांक गुणांकन जाँच विधि और पांचवा है पारिवारिक जाँच विधि, ठीक है। इसका वर्णन यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हो। वर्णन के लिए दूसरी जगह भटकना नहीं है, लेकिन यहाँ पर केवल मैं तीन विधियों का दे चुका हूँ, आपको चार विधि का करना तो एक एक्स्ट्रा विधि वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो वंशावली चयन, तो यह क्या होता है यहाँ पर देख पढ़िए। पशु वंशावली विधि में पशु का चयन उसके वंशज पशु, मतलब वंशावली मतलब समझ जाए वंश, ठीक है, वंश जो पूर्वज बोलते हैं ना, ठीक है। पशु वंशावली विधि में पशु का चयन उसके वंश पशुओं के गुणों के आधार पर किया जाता है, अतः प्रत्येक पशु के माता पिता की वंशावली का पता होना आवश्यक है। दूसरा है पारिवारिक चयन, ठीक है। इस विधि में पशु की जांच पारिवारिक सदस्यों के गुणों के आधार पर किया जाता है। इस प्रक्रिया के द्वारा पशु चयन अधिक दूध उत्पादन क्षमता के लिए किया जाता है, ठीक है। उसके बाद संतान परीक्षण, इस विधि में पशु की निजी संतान के गुण धर्म के आधार पर चयन किया जाता है, क्योंकि नर पशु वंश वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। और एक, एक एक्स्ट्रा जो वहाँ पर विधि बताई ना, उसमें से एक विधि और तैयार कर लीजिएगा तो चार हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है। उत्तम सांड की आपको कितनी चार प्रमुख विशेषताएं तैयार करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तम सांड की जो चार प्रमुख विशेषताएं वो निम्नलिखित है। पहला है सांड का जो गल कंबल होता है वो भारी होना चाहिए, ठीक है। दूसरा है सांड का जो मुतान चुस्त होना चाहिए। तीसरा सांड की उम्र तीन से चार वर्ष की होनी चाहिए। चौथा सांड सिर उठाकर एवं अकड़ कर चलने वाला होना चाहिए। ये चार प्रमुख विशेषताएं की है उत्तम सांड की, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद उत्तम बेल की विशेषताएं मतलब लक्षण। उत्तम बेल में कौन कौन से लक्षण होते हैं या विशेषताएं भी बोल सकते हो। बेल बधिया होना चाहिए। दूसरा मध्यम लंबाई तथा मोटी गर्दन वाले बेल की कार्यक्षमता अधिक होती है। तीसरा है बेल के पुट्ठे ढालू होने चाहिए। चौथा है बेल के आगे का हिस्सा पीछे की अपेक्षा भारी होना चाहिए, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है। पशुओं की जांच की आपको कितने चार या छह महत्व तैयार करना है, तो छह तैयार करके जाइएगा क्योंकि चार नंबर का जो क्वेश्चन है थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला यहाँ पर विशेषता की बात करें तो पहली है स्वास्थ्य की जानकारी प्राप्त करने में सहायक होता है, स्वास्थ्य की जानकारी प्राप्त करने में सहायक होता है, ठीक है। दूसरा पशु के संभावित उत्पादन की जानकारी में सहायक। तीसरा पशु आहार नियत करने में सहायक होते हैं। चौथा उत्पादन के अनुसार राशन की व्यवस्था करने में उपयोगी होता है। पांचवा पशु की उम्र की जानकारी में उपयोगी है। छठवां है पशु की खरीदारी एवं चयन में उपयोगी है, ठीक है। अभी यहाँ पर पशु की जाँच क्यों इंपॉर्टेंट है यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कोई बारह लक्षण, तो यहाँ पर बारह नहीं है याद करोगे तो छः पाँच तो याद करके चले जाना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है, उत्तम पशु के चयन करता या निर्णय के आपको छः गुण याद करना, तो ये चार नंबर का क्वेश्चन है, चार भी तैयार कर लोगे तो अच्छी बात है, ठीक है। पहला यहाँ पर आप देख सकते हो निम्नलिखित है। पहला निर्णायक को पशु की नस्ल के विषय में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए, निर्णायक अपने निर्णय पर अडिग रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो बदल जाए बीच में जाके, ठीक है, ऐसा नहीं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, निर्णायक अनुभवी होना चाहिए, पशुओं के वांछनीय तथा अवांछनीय गुणों की परख की योग्यता होनी चाहिए, निर्णय के कार्य में रुचि होना अनिवार्य है, ठीक है।
उसके बाद गर्भवती गाय के आपको प्रमुख लक्षण तैयार करना है, तो चार लक्षण पाँच छः लक्षण दिए तो इसमें से तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद ऋतुमयी गाय या भैंस की कोई आपको छः लक्षण तैयार करना, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये भी तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट चैप्टर है मुर्गी पालन वाला, उसमें से आपको चार नंबर का एक क्वेश्चन पूछा करना पूछेगा। तो इससे पहले इस चैप्टर से पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछता था, लेकिन अब यहाँ पर आपको पाँच नंबर के क्वेश्चन नहीं पूछेगा, तो इसमें से केवल आपको चार नंबर का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इनब्यूटर क्या इंक्यूबेटर से अंडे सेन के लाभ लिखिए। तो पहला लाभ क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो, किसी भी माह में किसी भी समय अंडे सह सकते हैं। दूसरा है अधिक संख्या में चूजों का व्यावसायिक उत्पादन किया जा सकता है। तीसरा चूजों में रोग नहीं लगते। और चौथा अठारह दिन में ही चूजे निकल जाते हैं, ठीक है, आते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, इंक्यूबेटर अंडे सेन के समय आवश्यक कोई चार या पांच सावधानियां लिखिए। तो आपको यहाँ पर चार सावधानियां तैयार करना है। तो पहली सावधानी क्या है, अंडों को निषेचित होने की पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, अंडों का जो चौड़ा सिरा ट्रे में ऊपर रखना चाहिए। और तीसरा, इनक्यूबेटर का तापक्रम सौ फ़ारेनहाइट मतलब सत्ताईस सैंतीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस रखना चाहिए। चौथा, ऑक्सीजन की मात्रा इक्कीस परसेंट होनी चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड जीरो से फाइव परसेंट से कम होनी चाहिए। अपेक्षित आर्द्रता साठ परसेंट होनी चाहिए, ठीक है, नोट कर लो, अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद ब्रूटर क्या है, एक अच्छे ब्रूटर की चार विशेषताएं लिखिए। अभी आपका जो प्री बोर्ड का जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो नोट कीजिए। ब्रूटर एक ऐसा यंत्र है जो मुर्गी के चूजों के लालन पालन हेतु प्रयोग में लाया जाता है। एक अच्छे ब्रूटर की निम्नलिखित विशेषता होती है, इसमें शुष्क वातावरण इसे इसमें शुष्क वातावरण बनाए रखा जा सकता है, ठीक है, जो वातावरण होता है वो शुष्क बनाए रखा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या होता है, ब्रूटर में सूर्य का प्रकाश आसानी से पहुँचता है। ब्रूटर में पर्याप्त वेंटिलेशन होना चाहिए। चौथा है, ब्रूटर में तापमान नियंत्रण की विशेषता होती है। ब्रूटर में चूजों का बिछावन सूखा होना चाहिए, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है। ये वाला भी आपको प्री बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया था। हैचिंग के लिए अंडों को छांटते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो यहाँ पर निम्नलिखित है। पहला, अंडे समागम के चौबीस घंटे बाद प्राप्त किए गए हो, अंडों के निषेचन की जानकारी हो, अंडों का भार पचास से उनसाठ ग्राम तक होना चाहिए, अंडों का रंग गहरे भूरे रंग का होना चाहिए, अंडा एक सप्ताह से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, अंडे चिकने और कवच चिकने कवच वाले होने चाहिए, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, प्राकृतिक विधि से मुर्गियों द्वारा अंडे सेवन के तीन लाभ एवं दो हानियां लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला लाभ क्या है, छोटे मुर्गी पालकों के लिए लाभदायक है, मुर्गी लगातार अंडे सेती है। तीसरा, अंडे सेने के बाद चूजे भी पालती है। उसके बाद कम खर्च लगता है, महंगी मशीन व तकनीकी ज्ञान भी आवश्यकता नहीं पड़ती। हानि की बात करें तो व्यावसायिक दृष्टि से उपयुक्त नहीं है। कड़क मुर्गी क्या कुड़क मुर्गी समय पर नहीं मिल पाती है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मुर्गी पालन के किन्हीं पांच सहकारी संस्थानों के आपको नाम तैयार करके जाना है और ये तैयार जरूर कर लीजिएगा। हो सकता है आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप में से तो इस चैप्टर से नहीं पूछता है, लेकिन अगर पूछ ले तो यहाँ पर मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मुर्गी पालन का भारतीय अर्थव्यवस्था में योगदान आपको बताना है। तो यहाँ पे आप मुर्गी पालन के कोई पांच लाभ बताए तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला लाभ यहाँ पर बात करें या विशेषता बात करें, योगदान की बात करें तो पहला क्या, यह कुटीर उद्योग के समान एक व्यवसाय है, यह लगभग बीस लाख लोगों को रोजगार प्रदान करता है, ठीक है। दूसरा, मुर्गी पालन भोजन में प्रोटीन की कमी की पूर्ति करता है, अंडे और मांस प्रोटीन के सस्ते स्रोत है। तीसरा, मुर्गियों के बीट व कचरे से खाद बनता है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटास पाया जाता है। इस उद्योग से प्रत्यक्ष तथा परोक्ष रूप से लगभग 2000 करोड़ की प्रतिवर्ष राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है, ठीक है। मुर्गी पालन विदेशी आय प्राप्ति का साधन है। इससे वर्ष 2006 से 7 में 3.7 बिलियन का पोल्ट्री उत्पाद का निर्यात हुआ, ठीक है। तो ये वाले क्वेश्चन आपको चार नंबर के लिए तैयार करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इन्वेबिक्टर क्या है आपको ये तैयार करना है। अभी ऊपर मैं इन्वेबिक्टर के बारे में पढ़ा चुका हूँ, अब यहाँ पर देख सकते हो, अच्छा क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मुर्गी के अंडे की आंतरिक संरचना के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर मुर्गियों में ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये लास्ट चार नंबर का जो क्वेश्चन है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मुर्गियों में रानीखेत का आपको कोई चार उपचार बताना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, नोट करते जाइए, ये वाले क्वेश्चन फटाफट नोट कर लो। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन बताऊँ सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुर्गियों में रानीखेत बीमारी का आपको चार लक्षण बताना है, तो यहाँ पर दिए गए हैं, नोट करते जाइए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर खूनी दस्त रोग का आपको कारक, लक्षण, उपचार बताना, तो यहाँ पर दिया गया है, नोट कीजिए। यहाँ पर रोग कारक का नाम भी दिया गया है, लक्षण भी दिया गया है, इलाज भी दिया गया था, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद यहाँ पर मुर्गियों के बाह्य परजीवी से बचाने के कोई पांच उपाय तो यहाँ पर दिए गए, नोट कर लो। उसके बाद बर्ड फ्लू क्या है, इसके आपको चार प्रमुख लक्षण बताना, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बर्ड फ्लू वायरस से फैलने वाली एक अति संक्रामक बीमारी है जिसमें मुर्गियाँ बड़ी तेजी से मरती है। इसे उच्च रोगजनक एवियन क्या है इन्फ्लुएंजा भी कहा जाता है। इसके लक्षण निम्नलिखित है। पहला, मुर्गियों के मुंह से लार आना, खांसी और छींक आना तथा सांस लेने में कठिनाई होना। दूसरा, मुर्गियों के चेहरे, गर्दन एवं आंखों के आसपास रंग नीला पड़ जाना, लगातार दस्त होना तथा भारी संख्या में मृत्यु होना, ठीक है। और मुर्गियों का सिर व गर्दन मुड़ जाना तथा लकवा मार जाना, ठीक है, नोट कर लो। उसके बाद मुर्गियों की बीमारी के रोकथाम के उपाय दिए गए हैं, तो यहाँ पर चार आपको तैयार करना है, ठीक है, तो नोट कर लो फटाफट, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। तो इतने क्वेश्चन आपको चार नंबर के लिए तैयार करना है। तो इतने क्वेश्चन आपको आपके पेपर के लिए पढ़कर जाना है। इन क्वेश्चनों के अलावा आपको कौन सा भी क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। और अगर इन क्वेश्चनों को अच्छे से पढ़ना चाहते हो तो इसका जो PDF भी आपको मैं दे दूंगा। इसका जो PDF मैंने Telegram Channel पर दे दिया है, तो Telegram Channel पर जाकर इसका जो PDF वो डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अलावा कोई doubt या question हो तो इंस्टाग्राम पर आकर डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम को इंस्टाग्राम पर आते हो तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पर आपको स्टोरी के माध्यम से बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी दी जाती है, ठीक है। तो इसका जो PDF वो अच्छे से डाउनलोड कर लीजिएगा। PDF आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा और Telegram Channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इतने क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करना है, आप पेपर में तबाही मचाकर आ जाओगे, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बाकी पेपर्स की भी तैयारी आपका भाई कराएगा। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर प्रेस करना है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं वीडियो में, जय हिंद।